नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस रचना की चर्चा करने जा रहे हैं उसका नाम है महाभोज। महाभोज मन्नू भंडारी का एक बहुत ही लोकप्रिय उपन्यास है, बहुत ही पॉपुलर उपन्यास है। यह एक विशिष्ट किस्म का उपन्यास है, इसे एक विशेष दर्जा भी दिया गया है। वह इसलिए क्योंकि यह एक राजनीतिक उपन्यास है, और कैसा राजनीतिक उपन्यास, जो कि एक महिला द्वारा लिखा गया है। तो इसमें विशेष क्या है? विशेष इसलिए कि भारतीय राजनीति को हम जब देखेंगे तो एकाध इक्के दुक्के उदाहरणों को छोड़ दें तो भारतीय राजनीति में महिलाओं की भूमिका बहुत अधिक नहीं रही। महिलाओं का वर्चस्व भारतीय राजनीति में नहीं दिखाई पड़ता। भारतीय राजनीति में महिलाओं की दावेदारी बहुत अधिक नहीं दिखाई पड़ती, कुछ एक उदाहरणों को अगर हम छोड़ दें तब। लेकिन इस उपन्यास को देखिए, ये उपन्यास एक महिला द्वारा लिखा गया है और राजनीतिक उपन्यास, और इस उपन्यास में राजनीतिक जीवन की जो विडंबनाएं हैं, जो विभीषिकाएं हैं, जो समस्याएं हैं, किस किस तरह से इसमें अवसरवादिता, भ्रष्टाचार, इन आज़ादी के बाद के इन वर्षों में राजनीति में क्या-क्या दूषण आ गया है, क्या-क्या समस्याएं आ गई हैं, किस तरह से इसमें हिपोक्रेसी यानी पाखंड आ गया है, किस तरह से इसमें अवसरवादिता आ गया है, दोहरे मापदंड हो गए हैं, तो इन सब चीज़ों को इसमें बड़ी सटीकता से, बड़ी सार्थकता से अभिव्यंजित किया गया है, इसलिए यह उपन्यास विशिष्ट है। तो हम देखते हैं ये विशिष्ट क्यों है, सबसे पहले तो ये देख लें। ये एक महत्वपूर्ण बिंदु है, इसलिए आपको जानना है कि यह किस पर है, राजनीतिक उपन्यास है। इसकी विषय वस्तु कैसी है, राजनीतिक है। अब लिखा किस पर द्वारा गया है, एक महिला द्वारा लिखा गया है, जबकि महिलाओं की भागीदारी, सक्रिय भागीदारी हमारे यहाँ राजनीति में बहुत अधिक नहीं रही, वैसी नहीं रही जैसे कि होनी चाहिए थी। और इसमें जो राजनीतिक जीवन की जो सच्चाई है, राजनीतिक जीवन को जो सच्चाई है उसको बड़ी बेबाकी के साथ, बड़ी बेबाकी के साथ, बड़ी सटीकता के साथ अभिव्यंजित किया गया है, इसलिए यह उपन्यास एक विशिष्ट महत्व रखता है। आप वैसे भी पढ़ेंगे तो आपको हिंदी साहित्य में राजनीतिक उपन्यासों की संख्या बहुत कम मिलेगी। आप मुझे तो महाश्वेता देवी के कुछ उपन्यास देखेंगे जो कि वामपंथी राजनीति से प्रेरित है, वामपंथी विषय वस्तु को लेकर लिखे गए उपन्यास हैं, तो वैसे उपन्यास बहुत कम मिलते हैं। राजनीतिक जिक्र मिल जाएगा आपको उपन्यासों में, चाहे वो जैसे आप देखें राग दरबारी हो, एक तरह से वो सामाजिक यथार्थ का उपन्यास है, लेकिन उसमें भी राजनीतिक जिक्र आपको दिख जाएगा। राजनीति में क्या क्या समस्याएं उभरी हैं, कैसे कैसे अपरिपक्वता उभरी है, कैसे कैसे अवसरवाद निकला है, यह इस उपन्यास में भी दिख जाएगा। और भी बहुत सारे उपन्यास हैं, उनमें राजनीति की चर्चा तो होगी, लेकिन राजनीति पर ही केंद्रित उपन्यास हो, ऐसे उपन्यासों की संख्या कम है। इसलिए ये उपन्यास महत्वपूर्ण है, विशिष्ट महत्व रखता है और इसीलिए आपके सिलेबस में भी है, पाठ्यक्रम में भी है। महाभोज जब आप देखेंगे तो महाभोज का रचना काल क्या है? 1979, उन्नीस सौ उन्यासी इसका क्या है, रचना काल है। तो उन्नीस सौ उन्यासी के समय जो परिस्थितियां क्या थी, उनकी झलक इसमें दिखाई देगी, उनकी झलक इसमें दिखाई देगी और इसके माध्यम से देख सकते हैं हम क्या क्या चीजें इसमें उभरी हैं। जैसे कि क्या समस्या बड़ी उभर रही थी, दल बदल की समस्या। उस समय की राजनीति में दल बदल की आपको समस्या इसमें, इस उपन्यास में दिखेगी कि कैसे राव और चौधरी कैसे बार बार दल बदल करने की कोशिश कर रहे हैं अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए। वो भले जनता द्वारा चुनकर आए हैं, लेकिन वह किस तरह से दल बदल की कोशिश कर रहे हैं। और थोड़ा थोड़ा सा हम देख लें, जैसे उस समय की हल्का हल्का सा हम आइडिया ले लेते हैं यहाँ पर। अगले जो स्लाइड है उसमें सब ये दिया गया है, विस्तार से हम लोग चर्चा कर लेंगे। दल बदल की समस्या देखेगी, जातिगत जो प्रभाव है राजनीति में देखने लगा था, जाति सामाजिक इकाई है, लेकिन वो राजनीति में किस तरह से सक्रिय रोल निभाने लगी थी, यह भी इस उपन्यास में देखेंगे आप, इसमें आपको दिखाई देगा। अवसरवाद कैसे कैसे राजनीति में आ गया था वो भी आपको दिखेगा। और नौकरशाही पर राजनीति का क्या प्रभाव है और नौकरशाही कैसे अपना दायित्व नहीं निभा पा रही थी जैसा कि उसे निभाना चाहिए था, वो भी दिखेगा। पांचवा बिंदु दिखेगा आपको मीडिया के प्रति, कि मीडिया को क्या बोला गया है, चौथा स्तंभ में बोला गया है लोकतंत्र का, लेकिन मीडिया ने क्या कार्य किया है, मीडिया ने कौन से काम किए हैं और क्या कार्य नहीं किया है, किस तरह से करती है काम, किस तरह से उसकी साठगांठ है राजनीति से, यह भी इसमें दिखाया गया है। पांचवा एक जो छठवां एक महत्वपूर्ण बिंदु है, सिविल सोसाइटी, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो किस तरह से निष्क्रिय हो गए हैं वो भी इसमें दिखाया गया। हल्का सा आइडिया यहाँ पर दे दे रहा हूँ, आगे हम अंदर जो स्लाइड्स में इसको विस्तारपूर्वक देखेंगे। तो ये इस तरह का उपन्यास है। ये किस तरह उपन्यास को अगर घटना, चरित्र या स्थिति के अनुसार देखें तो उसी हिसाब से उपन्यासों का नामकरण कर दिया जाता है कि कौन सा उपन्यास किस तरह का है। जैसे कि आप देखेंगे कि कुछ उपन्यासों के या कुछ रचनाओं को माना जाता है कि वो क्या है, चरित्र प्रधान है। ये चरित्र प्रधान के आधार पर, चरित्रों की प्रधानता के आधार पर या घटना प्रधान होगी रचना, रचना इस तरह से बांट दी जाती हैं। और पूछ भी लिया जाता है कि रचना कैसी है, चरित्र प्रधान है कि घटना प्रधान है कि स्थिति प्रधान है, कोई रचना किस तरह की रचना है। रचनाओं को कई हिसाब से बांटा गया है। जैसे कि एक वर्गीकरण को वो देखा था हमने कि राजनीतिक है, सामाजिक है, धार्मिक है, कैसी आर्थिक है, किस तरह की रचना है, किस चीज़ का प्रभाव, उसकी विषय वस्तु के आधार पर रचना बांटी जाती है। दूसरा जो हम लोग पढ़ते हैं, जो तत्व पढ़ते हैं उपन्यास के तत्व, उनके आधार पर भी बांट लिया जाता है कि कैसी रचना है। जैसे कि यह रचना चरित्र प्रधान है। चरित्र प्रधान वैसी रचनाएं होती हैं जो किसी चरित्र को आधार बनाकर कथा पूरी चलती है, उसी के इर्द गिर्द पूरी कथा घूमती है। जैसे दिव्य आप देखेंगे इस तरह। घटना प्रधान वो रचना या उपन्यास या नाटक होंगे जिसमें घटनाओं का महत्व ज़्यादा होगा, किसी विशेष घटना को आधार बनाकर पूरी कथा लिखी जाती है। इसी स्थिति प्रधान क्या होगा कि जहाँ पर स्थितियों का महत्व ज़्यादा हो, जहाँ पर स्थितियों का महत्व, स्थितियों की वैल्यू ज़्यादा होगी तो वो रचना स्थिति प्रधान होगी। अगर महाभोज के संदर्भ में देखेंगे तो महाभोज कैसा है, स्थिति प्रधान उपन्यास है। क्यों? क्योंकि यहाँ कोई भी चरित्र ऐसा नहीं है जिस पर पूरी रचना आधारित हो, जिस पर पूरी रचना घूम रही हो। यहाँ पर बहुत सारे चरित्र हैं जो मिलजुल कर कथानक को बुन रहे हैं, चाहे वो दास साहब हों, सुकुल बाबू हों, विश्वेश्वर हो, बिंदा हो। विश्वेश्वर भले रचना में मर गया है, लेकिन वो पूरी रचना में आपको मौजूद देखेगा। तो चरित्र प्रधान इसको नहीं मान सकते। घटना प्रधान इसलिए नहीं मान सकते क्योंकि किसी एक विशेष घटना पर आधारित नहीं है। कोई भी घटना इतनी इंपॉर्टेंट नहीं कि उसी पर आधारित पूरा उपन्यास माना जाए, बल्कि घटनाओं की एक श्रृंखला है, क्रम है। तो इस, इसको क्या माना जाएगा, स्थिति प्रधान। क्यों? क्योंकि इसमें क्या दिखाया गया है, इसका मूल तत्व क्या है, मूल सार क्या है कि तत्कालीन समय में, तत्कालीन समय में भारतीय राजनीति की स्थिति, भारतीय राजनीति या भारतीय समाज की आप कह लीजिए, तो राजनीति भी समाज का हिस्सा है, समाज की क्या स्थिति थी, और उसी के हिसाब से इस रचना का नामकरण भी तय हुआ है। इसका नामकरण ऐसा क्यों है ये हम आगे देखेंगे। पहले एक बार उपन्यास के बारे में चर्चा कर लेते हैं, फिर हम पढ़ेंगे कि इसका यही नामकरण क्यों किया गया है, ये नामकरण उपयुक्त है या नहीं, या इसके अलावा क्या नाम रखा जा सकता है। कभी कभी प्रश्न पूछ लेता है इसके बारे में भी। तो ये कैसा हुआ, स्थिति प्रधान है, क्योंकि इसमें स्थिति को दिखाया गया है, स्थिति का आधार लेकर ही यह उपन्यास रचा गया है। जब भी हम लोग कोई ये यहाँ पर उसी की चर्चा जो मैंने की अभी, ये कैसा उपन्यास है, यह एक स्थिति प्रधान है। और इसकी सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि हमारे देश की राजनीति में पुरुषों का वर्चस्व होने के बावजूद उस राजनीति की कमियों, विडंबनाओं, दोगलेपन, अवसरवाद को उजागर करने का कार्य एक महिला लेखिका द्वारा किया गया है। यह उपन्यास की विशेषता है, यह उपन्यास का एक विशेष लक्षण है, इसलिए ये उपन्यास विशिष्ट है। तत्कालीन परिस्थितियां आप देखते हैं, हम जिस समय यह उपन्यास लिखा गया था उस समय की परिस्थितियां क्या थीं, क्योंकि उनका प्रभाव किसी भी रचना पर पड़ता है, स्वाभाविक रूप से आता है। ये तो आप देखेंगे कि उपन्यास कब लिखा गया, 1979 में लिखा गया है। अब बेलछी कांड घटना हुई थी, एक पटना जिले में एक नरसंहार हुआ था, जिसमें दलितों की बस्तियों को, दलितों की बस्ती को क्या हुआ था, आग लगा दी गई थी उच्च वर्गीय, उच्च जाति के लोगों द्वारा। और ये इसकी चर्चा बहुत जोरों पर रही थी और उसमें क्या हुआ, जिंदा जल गए थे बहुत से लोग, जिंदा जला दिए गए थे। इस वजह से इसकी चर्चा बहुत जोरों पर रही थी। ये पटना जिले का एक नरसंहार है, बेलछी कांड। ये कब हुआ था, 1977 की घटना है। तो उसका प्रभाव भी इस रचना पर बहुत से समीक्षक ये मानते हैं कि उसका प्रभाव भी है, क्योंकि इस रचना में दिखाया गया है जो विश्वेश्वर है, तत्सम रूप उसका विश्वेश्वर होगा, वैसे जगह जगह इस रचना में क्या नाम आया, विश्वेश्वर आया है। विश्वेश्वर क्या कर रहा था, जो आगजनी की घटना हुई थी उसी के सबूत, उसी के प्रमाण इकट्ठे कर रहा था, जिसके चलते ही उसकी हत्या कर दी गई थी विश्वेश्वर की, जो कि रचना के शुरू में ही आया है कि उसकी लाश पड़ी हुई है पुलिया के पास में। तो ये उस पर प्रेरित है, ऐसा बहुत से समीक्षकों का मानना है। अगला देख लेते हैं परिस्थितियां। केंद्रीय पार्टियों को बहुमत साबित करने के लिए अब क्या था, क्षेत्रीय दलों की मदद की आवश्यकता पड़ रही थी। और क्षेत्रीय दलों की क्या है, अपनी शर्तें थीं, वो अपने ढंग से अपनी शर्तों पर ही समर्थन देने को तैयार थे। तो इससे क्या हो रही थी, राजनीति में उथल पुथल हो रही थी।
और जब शर्तें आने लगेंगी तो क्या होगा, अवसरवाद बढ़ जाएगा, लोग बार्गेनिंग करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लेने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। और क्षेत्रीय दलों का भी महत्व बढ़ा था। दलितों में बढ़ती जागरूकता, दलितों में क्या हो रहा था, जागरूकता बढ़ रही थी भारत में, और इससे क्या हो रहा था, राजनीतिक में भी, राजनीति में भी उनका दखल बढ़ रहा था। लेकिन दूसरा पक्ष ये भी था कि उनको क्या माना गया था, सिर्फ एक वोट बैंक की तरह देखा जा रहा था। विभिन्न पार्टियों द्वारा, राजनीतिक गुटों द्वारा उनको एक वोट बैंक की तरह देखा जा रहा था। जैसे इसमें शुक्ल जी बोलते हैं, ये रचना आप पढ़ेंगे कि बस इन बार इन दलितों के सारे वोट इस बार मिल जाएं, बस अब तुम्हारी जय है। तो जिस भाव से देखते हैं कि उनको जो दलितों पर अत्याचार हुआ है उससे संवेदना नहीं है, उससे उनको विशेष मतलब नहीं है। उनको क्या चाहिए कि किसी तरह दलितों को इमोशनल ब्लैकमेल करके, भावनात्मक रूप से उनको अपने प्रभाव में लेके क्या करना है, हमको वोट बैंक में बदल लेना है, उनको उनसे अपने वोट ले लेने हैं, उनको बस सिर्फ इससे मतलब है। तो अवसरवादिता यहाँ पर दिखती है और यहाँ पर दिखता है दलितों को क्या है, एक तरह से वोट बैंक समझा जाने लगा था। ये वही अगला पॉइंट वही है कि वोट बैंक की राजनीति में दलितों का इस्तेमाल। वोट बैंक की राजनीति में क्या था, क्षेत्रवाद बढ़ा था, विभिन्न तरह के धरती पुत्रों, कई तरह की इस तरह की संकल्पनाएं आई थी, क्षेत्रवाद बढ़ा था और जातिगत वोट बैंक बनने लगे थे। जातियां क्या हुई थी, एक वोट बैंक के का गुटबंदी का आधार बन गई थी। तो ये चीज़ें आप देखेंगे इस ये उपन्यास में भी ये चीज़ें स्पष्टता से दिखाई देती हैं जो उस समय की परिस्थितियाँ थी। दल बदल की घटनाएं खूब सामने आ रही थी और मैंने पहले भी चर्चा की कि इसमें जैसे राव और चौधरी हैं, वो लोग क्या कर रहे हैं, वो बस अपने फायदे के लिए, अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए कहीं भी जाने को तैयार हैं, किसी भी गुट में शामिल होने को तैयार हैं और उन्हीं के चलते जो इसमें त्रिलोचन भैया हैं, लोचन भैया हैं, उनकी हालत खराब हो जाती है, उनकी स्थिति खराब हो जाती है, क्योंकि ये लोग शुरुआत में उनका समर्थन देने को कहते हैं दास साहब के विरुद्ध, बाद में लेकिन फिर पुनः दास साहब के भय दबाव और प्रलोभन के आगे वह घुटने टेक देते हैं। और ऐसे हालात में जो त्रिलोचन भैया है, जो बदलना चाहते हैं सिस्टम को, जो व्यवस्था में अंतर पैदा करना चाहते हैं, परिवर्तन लाना चाहते हैं समाज में, राजनीति में, उन लोगों की स्थिति खराब हो जाती है। तो दल बदल की घटनाएं आने लगी थी। उसी समय एक मुहावरा चला था, आया राम गया राम। ये एक ही विधायक या एक ही जो सांसद है, एक बार दूसरी पार्टी में गया सुबह को, शाम को फिर उसी पार्टी में आ गया, अगले सुबह फिर अगली पार्टी में चला गया। इस तरह की घटनाएं भी सामने आ रही थी।
आगे देखते हैं राजनीति में धन बल और बाहुबल का प्रयोग, मसल पावर और मनी पावर, इन दोनों का प्रयोग तेजी से बढ़ रहा था। उस समय कहीं बूथ कैप्चरिंग की घटनाएं देख लीजिए या जबरन वोट डलवाना, इस तरह की घटनाएं सामने आ रही थी। आप उस समय के अखबारों में देखेंगे, पढ़ेंगे तो इस तरह की घटनाएं खूब सामने आ रही हैं थी कि चुनाव जीतने के लिए तरह तरह से प्रयोग करना, हिंसा का प्रयोग करना, धन का प्रयोग करना। अभी भी कहीं कहीं पर आप देखेंगे लोग इस तरह के प्रयास करते हैं। ये एक तरह से लोकतंत्र को नुकसान पहुंचाने वाली बात है, लोकतंत्र को दूषित करने वाली बात है, लेकिन लोग ऐसे इस तरह के प्रयास करते हैं क्योंकि हर तरह से प्रत्याशी होते हैं राजनीति में, हर तरह के लोग होते हैं। तो इस तरह की चीज़ें भी खूब सामने आ रही थी। ये सब चीज़ें आपको इस रचना में दिखाई पड़ेंगी, इस रचना में दिखती हैं। अब देखते हैं हम इस रचना के प्रमुख पात्र क्या हैं, एक नज़र डाल लेते हैं, क्योंकि जब आप उपन्यास पढ़ेंगे तो खुद ब खुद ये सब चीज़ें सामने आ जाएंगी। हल्का सा एक नज़र डाल लेते हैं हम लोग। तो मुख्य पात्र कौन कौन से हैं? मुख्य पात्र हैं दास साहब हुए एक तो। दास साहब कौन है? मुख्यमंत्री हैं राज्य के, जिस राज्य की घटना का ये जिक्र हो रहा है इसी राज्य में गांव पड़ता है कौन सा? सरोहा। वैसे तो बहुत छोटा सा गांव है, लेकिन ये महत्वपूर्ण इसलिए हो गया है। और यहाँ पर हुआ क्या महत्व, विश्वेश्वर जो था उसकी मृत्यु कर, उसकी हत्या कर दी गई है, उसकी मृत्यु हो गई है। लेकिन ऐसे तो मृत्यु होती रहती है, ये महत्वपूर्ण क्यों हो गया? भाई किसी एक व्यक्ति की जो जनता को जागरूक कर रहा था, जो कि उस आगजनी के लेकर प्रमाण जुटा रहा था, उसकी मृत्यु होना कोई बड़ी बात नहीं है, मामला रफा दफा भी किया जा सकता था। लेकिन यहाँ पर महत्वपूर्ण क्या हुआ? महत्वपूर्ण इसलिए हो गया है कि वहां पर अभी सरोहा में चुनाव होने वाले हैं, इसलिए माहौल गर्म हो गया है, मामला महत्वपूर्ण हो गया है। क्योंकि अब ये मसला कैसा हो गया है, राजनीतिक हो गया है, राजनीतिक दांव पेच वाला हो गया है, इसलिए यह मामला, पूरी घटना महत्वपूर्ण हो गई है। सुकुल बाबू ये विपक्षी हैं, जो पहले मुख्यमंत्री रहे थे, ये विपक्षी दल के नेता हैं और यह विपक्षी इस जगह से, ये इस सरोहा से चुनाव लड़ रहे हैं विपक्षी के तौर पर, ये अपनी पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं। सत्ता प्रतिपक्ष यानी विपक्ष में है वो, पूर्व मुख्यमंत्री और सरोहा गांव की विधानसभा सीट के प्रत्याशी। इस समय वो यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं और चुनाव जीतना चाहते हैं, इसलिए मामला ज़्यादा तूल पकड़ा है, ये मामला इसलिए महत्वपूर्ण हो गया। अप्पा साहब कौन है? सत्तारूढ़ पार्टी के अध्यक्ष हैं। जो सत्तारूढ़ पार्टी कौन सी है? दास साहब वाली पार्टी है, उसके ये अध्यक्ष हैं। लखन सिंह कौन है? लखन सिंह सरोहा गांव की सीट से सत्ताधारी पार्टी का प्रत्याशी है। अब ये देखिए, ये भी एक तरह से राजनीतिक दांव पेच है कि विपक्ष में कौन खड़ा है? सुकुल बाबू जैसा व्यक्ति जो कि इससे पहले मुख्यमंत्री था, उसके सामने दास साहब ने किसको खड़ा किया है? लखन सिंह को, जिसका राजनीतिक प्रभाव नहीं है, जिसका कद बहुत छोटा है।
जो अब तक पार्टी ऑफिस में छोटे मोटे काम करता था, राजनीतिक कद उसका छोटा है। लेकिन दास साहब ने ऐसा क्यों किया, क्या दांव खेला है, इसके जरिए वो असल में जो शुक्ल बाबू हैं उनका कद भी नीचा करना चाहते हैं कि हम लखन को अगर जिता ले गए लखन सिंह को, तो इससे ये साबित होगा कि वह एक छोटा से जो प्रत्याशी है, छोटा मोहरा है हमारी पार्टी का, जिसका कद बहुत छोटा है, उससे भी हार जाते हैं, उससे भी हार चुके हैं। एक तरह से इनकी छवि धूमिल करने के लिए यह दांव खेला गया है मुख्यमंत्री के द्वारा। एसपी कौन है? सक्सेना, उस इलाके का, उस डिस्ट्रिक्ट का एसपी है सक्सेना, पुलिस अधीक्षक हैं। डीआईजी कौन है वहाँ के उस क्षेत्र के? सिन्हा। ये कैसा है? बड़ा ही स्वार्थी चरित्र है। ये अपने लाभ के लिए, ये अपने पदोन्नति के लिए, अपने पद पर बने रहने के लिए, अच्छे अच्छे पदों पर प्रमोशन के लिए कुछ भी कर सकता है। दास आप जैसा बोलेंगे, जो बोलेंगे, जिस तरह पे इशारा कर देंगे, वह वैसा ही कर देता है। और वो इसीलिए जब वास्तव में एसपी जो सक्सेना है जांच करना चाहते हैं, सत्य को उजागर करना चाहते हैं पुलिस रिपोर्ट में, पुलिस इंक्वायरी में, तब दास साहब को लगता है कि इससे बात गड़बड़ हो जाएगी, ये इलेक्शन का टाइम है, चुनाव का टाइम है, अगर सत्य सामने आ गया तो पार्टी की हालत कमज़ोर हो जाएगी, शासन जो प्रशासन हम संभाल रहे हैं, सत्ताधारी पार्टी है, उसकी किरकिरी हो जाएगी, उसकी इमेज खराब हो जाएगी। इसलिए वो क्या करते हैं, डीआईजी सिन्हा से बोलते हैं कि रिपोर्ट बदल दो, रिपोर्ट बदला देते हैं और ये आदमी तैयार हो जाता है अपने प्रमोशन के चक्कर में। ये देखा गया कि बड़ा स्वार्थी चरित्र है। दत्ता बाबू कौन है? एक मसाल जो पत्रिका है, समाचार पत्र है, उसके संपादक हैं। जब तक सरकार द्वारा इनको समर्थन नहीं मिलता, लाभ प्राप्त नहीं होता, तब तक यह क्या व्यक्ति ये क्या करता है, यह ईमानदार बनने का ढोंग करता है। ये व्यक्ति यह मुख्यमंत्री के खिलाफ, सरकार के खिलाफ खूब छापता है। लेकिन एक बार जब दास साहब उसको ऑफिस में बुलाते हैं और उसको लालच देते हैं कोटा और परमिट का, तब उसकी जो मसाल की आग है वो शांत पड़ जाती है, वह एकदम से बुझ जाती है, वह एकदम मुख्यमंत्री के चरणों में लौट जाता है और सिर्फ मुख्यमंत्री की सराहना ही लिखता है। तो ये इसके माध्यम से ये दिखाया गया है इस उपन्यास में कि जो बुद्धिजीवी वर्ग है, ये लोकतंत्र का चौथा स्तंभ मीडिया कहलाता है। मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ माना जाता है, जिसका काम क्या था, जिसका काम क्या था कि जो लोकतंत्र के तीन स्तंभ हैं, कार्यपालिका, व्यवस्थापिका, न्यायपालिका, उसको ये मार्गदर्शन दे, राय दिखाए। अगर वो गलत रास्ता पकड़ रहे हैं या उनसे कुछ खामियां हो रही हैं, उनसे कुछ गलतियां हो रही हैं अनजाने में, तो ये जो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है, मीडिया है, वह मार्गदर्शन करे, रास्ता दिखाए, खामियां उजागर करे, ये माना गया था। लेकिन वह कैसा हो गया है, तो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ खुद ही कार्यपालिका के आगे दंडवत हो गया है, वो खुद ही विधायिका के आगे दंडवत हो गया है, यह दिखाया जा रहा है। ये अपना कार्य नहीं कर पा रहा है, यानी जो बुद्धिजीवी वर्ग है हमारे देश का, हमारे समाज का, वह अपना कार्य ढंग से नहीं कर रहा है। इसी को आप देखेंगे मुक्तिबोध ने बार बार ये बात उठाई है, मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवी का आत्मसंघर्ष देखिए तो उसमें बार बार यही बात उठाई गई है कि हमारे देश का जो मध्यम वर्ग है, जो बुद्धिजीवी है, मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवी है, वो अपना काम ढंग से नहीं कर रहा है। यही देश के पतन का कारण है, यही देश की दुर्दशा का कारण है, बार बार मुक्तिबोध ने कहा है। तो वहाँ से आप इसकी तुलना भी कर सकते हैं कि किस तरह यहाँ पर भी वही बात लेखिका ने दिखाई है। महेश क्या एक रिसर्च स्कॉलर है, एक रिसर्च स्कॉलर है महेश, वो यहाँ पर एक तरह से रिसर्च करने आया है गांव के जीवन पर। तो उसके बारे में यहाँ पर भी दिखाया गया है कि कैसे ये लोग निष्क्रिय हैं, इस तरह से सक्रिय होना चाहिए था, उस रिसर्च की मदद करनी चाहिए थी, ये लोग सक्रिय नहीं हैं। हीरा कौन है? बीसू का पिता, बीसू यानी विश्वेश्वर, बीसू का पिता है हीरा, विश्वेश्वर उर्फ बीसू। ये ये एक महत्वपूर्ण पात्र है, हालांकि ये जिंदा नहीं है, पूरी रचना में मर चुका है पहले ही, जब से कहानी शुरू होती है इस उपन्यास की, उपन्यास का कथानक आरंभ होता है उससे पहले ही मर चुका है ये, लेकिन वह पूरी रचना में हर जगह मौजूद दिखाई देगा। ये कौन है? हरिजनों का हमदर्द, दलितों का हमदर्द है, जो कि दलित बस्ती में आग जली के सबूत इकट्ठा करने के लिए, प्रमाण इकट्ठा करने के कारण उसको मार दिया जाता है जहर खिलाकर। बिंदेश्वरी उर्फ बिंदा, बिंदा नाम बार बार आया है, वो कौन है? बीसू का अभिन्न मित्र है। और वह जब बीसू को मार दिया गया है बीसू को, तो वह उस चीज़ के लिए जांच करवाना चाहता है कि बीसू अपनी मौत नहीं मरा, बल्कि इसकी हत्या की गई है। और किन लोगों ने हत्या की है? यह हत्या उन लोगों ने की है जो नहीं चाहते थे कि जो दलित बस्ती में आग लगी थी उसकी इंक्वायरी हो, उसकी जांच हो कर सके। तो जो लोग नहीं चाहते थे उन्हीं लोगों ने बीसू, इसकी बीसू की हत्या कर दी है। बिंदा उसका मित्र है, वो जांच कराना चाहता है, लेकिन इसका भी देखेंगे अंत में हाल, क्योंकि प्रशासन और बाकी जो व्यवस्थाएं हैं, चाहे मीडिया हो जो हो, ये इसको पसंद नहीं कर रहे, नहीं चाह रहे कि छत खुले, इसके लिए इसकी हालत भी आप देखेंगे अंत में बुरी हो जाती है। रुकमा क्या है? बिंदा की पत्नी। तो ये उपन्यास के प्रमुख पात्र थे। जोरावर क्या है? यह भी एक पात्र है जो स्थानीय बाहुबली है और ये दा साहब का खास आदमी है, दा साहब का सहयोगी है। दा साहब कैसे व्यक्ति हैं? दा साहब दोगले व्यक्तित्व के व्यक्ति हैं, अवसरवादी व्यक्ति हैं। तो हमदर्द किन के बनते हैं? हमदर्द बनते हैं दलितों के।
हमदर्द बनते हैं दलितों के, और वो समर्थन किसका करते हैं? जोरावर सिंह का। तो यहाँ पर दिखता है कि किस तरह से दोगलापन उनके व्यक्तित्व में आ गया है, छा गया है, किस तरह प्रतिबिंबित हो रहा है। लखन सिंह कौन है? सरोहा गांव की सीट से सत्ताधारी पार्टी का प्रत्याशी है, दास साहब का विश्वास पात्र व्यक्ति है। लोचन भैया कौन है? सत्ताधारी पार्टी के असंतुष्ट विधायक, जो सरकार की कार्यप्रणाली से, सत्ताधारी पार्टी से कार्यप्रणाली से नाखुश हैं और वह उसमें परिवर्तन करना चाहते हैं, लेकिन परिवर्तन हो नहीं पाता क्योंकि सारे लोग कैसे हैं? अवसरवादी हैं, भ्रष्ट है। दत्ता बाबू कौन है? मचा, मसाल जो समाचार पत्र है उसके संपादक हैं। अब देखते हैं इस रचना की संवेदनात्मक विशेषताएं, इसका संवेदना पक्ष। जब भी हम कोई रचना पढ़ते हैं तो उसका संवेदना पक्ष भी पढ़ते हैं, शिल्प पक्ष भी पढ़ते हैं। हम ये भी देख लेंगे एक बार कि उपन्यास के तत्व के आधार पर इसकी व्याख्या कैसे कैसे होगी, वो भी नज़र मार लेंगे। पहले हम इसका संवेदना पक्ष पढ़ते हैं कि संवेदना पक्ष में क्या-क्या बिंदु समाहित हैं, क्या-क्या बिंदु लिए गए हैं इसमें। सबसे पहला बिंदु है जो इसका मूल तत्व है, मूल सार है कि राजनीतिक अवसरवाद की अभिव्यक्ति। किस तरह से राजनीति में अवसरवाद समा गया है, किस तरह से संवेदनहीनता आ गई है, कैसे कैसे दल बदल और मौका परस्ती की भावना आ गई है, ये सब आप देखेंगे इस उपन्यास में। तो राजनीतिक अवसरवाद की अभिव्यक्ति कैसे कैसे इस उपन्यास में दिखती है वो देखिए। पहला बिंदु, दास साहब तथा अन्य नेताओं का दोगलापन इसमें स्पष्ट रूप से दिखता है। बोलते कुछ और है ये लोग और करते कुछ और है, मन में कुछ और है, हृदय में कुछ और है और सामने कुछ और दिखावा कर रहे हैं। दिखावटीपन, दोगलापन बहुत दिखेगा, ये सारे नेताओं में दिखेगा, सारे, और सिर्फ नेताओं में नहीं, चाहे वो मीडिया के लोग हैं कि सच्चाई कुछ और है और दिखा कुछ और है, चाहे वो प्रशासन के लोग हों, उसमें भी यह दोगलेपन की भावना आपको दिखेगी। सारे नेता देखेंगे आप, चाहे वो दास साहब तो है ही हैं। जैसा कि एक मैंने बिंदु बताया था कि वह शुभचिंतक बनते हैं दलितों के, दलितों का वोट बैंक पाकर ही वह सत्ता में आसीन हुए हैं, लेकिन वास्तव में किस कौन उनका सहयोगी है? उनका सहयोगी जोरावर सिंह है। वो बोलते हैं कि मारने वाले को सह दो और मरने वाले को हमदर्दी, दोनों ही हाथ में लड्डू हैं। तो ये जो इसका एक तरह से देखेंगे, इस तरह की बातें इस रचना में दिखेंगी। ये क्या दिखाती हैं? दोगलापन को दिखाती हैं, राजनीतिक दोगलेपन को दिखाती हैं।
जैसे ये नमूना देखिए, कोटेशन देखिए, राजनीति मेरे लिए स्वार्थ नीति नहीं है और चाहता हूं कि मेरे साथ काम करने वाले लोग भी इस बात को समझ लें। ये कथन किसका है? ये दास साहब का कथन है कि बोलते कुछ और हैं, बोल यह बात रहे हैं, लेकिन वास्तव में क्या है कि वह स्वार्थ नीति पर ही काम करते हैं। वो पूरी तरह से अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए काम करते हैं और सत्ता में बने रहने के लिए कितना भी नीचा गिर सकते हैं, किसी भी स्तर पर गिर सकते हैं। वैसे व्यक्ति हैं दास साहब इसमें, दास साहब वैसा ही व्यक्ति है यहाँ पर। ये दास साहब का कथन है। ये दूसरा बिंदु देख लीजिए, संवेदनहीनता किस कदर आ गई है, किस तरह से काइयापन मौजूद है। ये मारने वाले को सह दो और मरने वाले को हमदर्दी, दोनों हाथ में लड्डू। संवेदनहीनता इस कदर है कि जो दलित बस्ती में आग लगी है उससे किसी को बहुत लेना देना नहीं है, उससे किसी को कोई मतलब नहीं है। और बाद में यह साबित भी कर दिया जाता है, साबित करने की कोशिश होती है कि जो विश्वेश्वर है उसकी हत्या भी कौन की, कौन जिम्मेदार है उसकी हत्या का, उसकी हत्या उसके मित्र बिंदा ने की है। इस तरह से तोड़ मरोड़ के प्रमाण पेश किए जाते हैं, इस तरह से आकलन किया जाता है, इस तरह से अनुमान लिखे जाते हैं फाइलों में, ताकि इंक्वायरी रिपोर्ट से ये साबित हो जाए कि विश्वेश्वर की यानी बीसू की मौत का जवाबदेह जिम्मेदार कौन है, बिंदा है, जो कि सच्चाई नहीं है। लेकिन ये अपने हित के लिए कैसा किसी स्तर पर गिर सकते हैं ये दिखाता है संवेदनहीनता, काइयापन। और दूसरी संवेदनहीनता की दलित बस्ती में आग लग गई, उस आग से मतलब नहीं किसी को, कितने लोग जल के मर गए, कितना बड़ा नरसंहार है, कितना बड़ा अपराध है, कितना बड़ा मानव का कितना बड़ा अपमान है, ये मानवता का कितना मान अपमान है, इससे किसी को मतलब नहीं है। मतलब किससे, क्योंकि बस कुछ ही समय में यहाँ पर चुनाव होने वाले हैं, इसलिए मामला क्या हुआ, तूल पकड़ रहा है। तो ये संवेदनहीनता दिखा रहा है हमारे राजनीति की, हमारे समाज की संवेदनहीनता भी ये दिखा रहा है। तीसरा देखिए, दल बदल और मौका परस्ती की भावना। राव और चौधरी जैसे नेता जो कि वर्तमान सरकार में, सत्ताधीन सरकार में क्या है, मंत्री है, मंत्रिमंडल के पद के लिए मोल भाव करते रहते हैं। उनको ये उम्मीद है कि जब लोचन भैया की सरकार बनेगी तब उनको बेहतर पद नसीब होगा और अच्छा पद मिलेगा, इसलिए वह सरकार बदलने को तैयार हो जाते हैं। लेकिन जैसा कि दास साहब द्वारा इसमें दबाव डाला जाता है, थोड़ा सा भय दिखाया जाता है, तब तब वह पुनः लोचन भैया के साइड से हटके फिर से पुरानी पार्टी में अपने चले जाते हैं, उसी में ही शामिल रहते हैं। तो इसमें दिखाया गया है कैसे कैसे लोग अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए दल बदल करते रहते हैं, इनकी अपनी कोई निष्ठा नहीं है। ये कैसे लोग हैं, अवसरवादी लोग हैं, अपनी पार्टी के लिए या जिन लोगों ने उन्हें वोट देकर वहाँ तक पहुँचाया है उन उस जनता के लिए, उन लोगों के लिए, अपने क्षेत्र के लोगों के लिए इनके मन में जरा भी निष्ठा वाला भाव नहीं है, जरा भी सेवा वाला भाव नहीं है। अगला पॉइंट देखते हैं, ये यह इसका उदाहरण है, जिसे जब दल बदल का आप देखेंगे कि इसी क्रांति का सपना देखा था। ये कौन बोल रहा है? लोचन जो भैया है उनका कथन है, लोचन बाबू का कथन है। इसी क्रांति का सपना देखा था और इसी टुच्चेपन की सौदेबाजी के लिए मंत्रिमंडल गिराने की बात सोच रहे हैं वे। नाम, लेबल, चेहरे भले अलग अलग हों, ये किसके लिए? राव चौधरी के लिए। इस तरह से नाम, चेहरे और लेबल भले अलग अलग हों, लेकिन अलगाव है कहाँ? सारे लोग, सुकुल बाबू, दास साहब, राव चौधरी, सारे लोग एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। सब एक ही तरह के अवसरवादी लोग हैं, एक ही तरह से भ्रष्ट लोग हैं, एक ही तरह के धूर्त लोग हैं, एक ही तरह के दिखावटीपन वाले, एक ही तरह के पाखंडी लोग हैं। ये बोल रहे हैं लोचन बाबू, उनका कथन है। दूसरा बिंदु देखेंगे आप कि राजनीति में किस तरह से जातिवाद बढ़ गया है, ये इस रचना की विषय वस्तु में दिखता है। दलितों को क्या सिर्फ वोटर माना जा रहा है, उनको मानवीय संवेदना की दृष्टि से, मानवीय संवेदना की दृष्टि से नहीं देखा जा रहा है। लोकतंत्र में क्या माना जाता है? लोकतंत्र में होना क्या चाहिए? लोकतंत्र में होना चाहिए, लोकतंत्र में होना चाहिए, क्या होना चाहिए कि जनता ही वास्तव में मालिक है और नेता लोग क्या है? जनता मालिक है और बाकी नेता लोग या लोक सेवक लोग कौन है? जनता के सेवक हैं। ये भाव होना चाहिए। जो भी सरकार है वो जनता की सेवक है, लेकिन हो गया है उल्टा। यहाँ पर लोकतंत्र है तो कहने को सैद्धांतिक रूप से, लेकिन वास्तव में एक बार वोट देने के बाद कोई सक्रिय भूमिका जनता की नहीं रह जाती है। और यहाँ पर वोटिंग कैसी होती है देखिए, दलितों को क्या माना जा रहा है? सिर्फ वोटर माना जा रहा है। उन्हें वास्तव में जैसा नागरिक का कर्तव्य है, नागरिक का धर्म है, ये नागरिक का जो महत्व है राजनीति में, वो महत्व नहीं प्राप्त है। देखिए जैसे सुकुल बाबू का, अब बचे हुए सारे वोट अपने पक्ष में करने पड़ेंगे तब बात बनेगी, पर इन नीची जाति वालों का कुछ भरोसा नहीं है। इस सुकुल बाबू का कथन है। उनके लिए दलितों के मन में सच में संवेदना नहीं है। वो दिखावे के लिए माइक पर कुछ भी बोलें, लेकिन वास्तव में उनके मन में दलितों के प्रति संवेदना नहीं है। वह सिर्फ इनको क्या मानते हैं? वोट बैंक मानते हैं, वोटर मानते हैं कि बस किसी भी तरह करके इन्हें भावनात्मक रूप से प्रभावित करके, इमोशनल ब्लैकमेल करके इनके सारे वोट अपने पक्ष में हम लोग कर लें। ये सुकुल बाबू, और ठीक यही मानना, इसी तरह का भाव दास आपके मन में भी है। जैसे दूसरा देखिए, बस इन गरीब लोगों का क्या है, पैसा जेब में पड़ते ही दुख दर्द तो आधा दूर हो जाता है इनका। ये सुकुल बाबू का मानना है कि इन जो गरीब लोग हैं, वंचित लोग हैं, इनका क्या है, जैसे थोड़ा सा पैसा मिल जाएगा सत्ताधारी पार्टी की तरफ से, थोड़ा सा पैसा आ जाएगा, ये लोग सब कुछ भूल जाएंगे और उन्हीं के पक्ष में वोट दे देंगे। इन लोगों का कोई भरोसा नहीं है। ऐसी मानसिकता है इन लोगों गरीबों के प्रति नेताओं की, देश के नेताओं की, ये दिखाया गया है।
अगला बिंदु देखिए, दूसरा ये होता है राजनीति में बढ़ता जातिवाद। तीसरा बिंदु देखिए, राजनीति में सत्ता प्राप्त करने के लिए भावनाओं का भावनाओं का कैसा प्रयोग होता है। पहले तो देख लेते हैं होना क्या चाहिए राजनीति में। होना तो क्या चाहिए था कि तर्क का प्रयोग होना चाहिए था। तर्क का प्रयोग कैसे, कि पहले कोई पार्टी बताए, तो पार्टी का घोषणा पत्र होता है, उसमें वो बताए कि वह क्या क्या कार्य करेगी, कौन कौन से काम करेगी, और उसी के आधार पर उसको वोट मिले। उसके बाद चुनाव जीतने के बाद भी जनता या नागरिक समाज बार बार उसका मूल्यांकन भी करे कि फला कार्य, मीडिया से लेके बुद्धिजीवी से लेके जितने लोग हैं वो बार बार मूल्यांकन करे, टोके कि आपने घोषणा पत्र में ये चीज़ बोली थी तो आप ये कार्य नहीं कर रहे हैं। ऐसा होना चाहिए। राजनीति में चुनाव में भी कैसा प्रयोग होना चाहिए, तर्क का प्रयोग होना चाहिए कि मैं फला फला, हर पार्टी बताए कि मैं फला फला काम करूंगी, ये इस पार्टी के नेता ये ये काम करेंगे, मेरा इस ओर झुकाव है, मेरा इस तरफ दृष्टिकोण है, मैं मेरी पार्टी का मूल आधार मूल सोच ये है। लेकिन होता क्या है, होता क्या है जो वास्तव में जमीनी स्तर पर कि उसके बजाय भावनाओं का प्रयोग किया जाता है, तरह तरह से भावनाओं का प्रयोग किया जाता है। राजनीति में आप देखेंगे जो बड़े नेता है उसके पिता की अगर मृत्यु हो गई नेता, या उस नेता की मृत्यु हो गई कि उसके पुत्र को बड़ी संख्या में भावनात्मक रूप से प्रभावित होने के कारण वोट मिल जाते हैं, वो आसानी से जीत जाता है। अक्सर आप देखेंगे इस तरह के बहुत सारे राज्यों में या बहुत सारी जगह पर, क्योंकि उसके जो पिता की मृत्यु है उसका भावनात्मक रूप से इस्तेमाल किया जाता है। या जातिगत आधार पर आप देखेंगे वोट बैंकिंग होती है, वोटिंग होती है, वो क्या है, जाति के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर या अन्य चीज़ों के आधार पर जो वोटिंग होती है इस तरह के, वो क्या है कि राजनीति का क्या प्रयोग हो रहा है, सत्ता प्राप्ति के लिए भावनाओं का इस्तेमाल किया जा रहा है। तरह तरह के नारेबाजी दिए जाते हैं सांप्रदायिक आधार पर, धर्म के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, जाति के आधार पर, वो सब क्या है, भावनाओं का प्रयोग है। और वैसे जब भावनाओं का प्रयोग हो तो क्या होगा, तर्क का प्रयोग नहीं होगा, तर्क पीछे चला जाएगा। और ऐसी स्थिति में जब जब भावनाओं का इस्तेमाल करके चुनाव जीते जाते हैं, भावनाओं का इस्तेमाल करके राजनीति में सत्ता प्राप्त की जाती है, तो क्या होता है, विकास को प्राथमिकता नहीं रहती, फिर अन्य चीज़ें प्राथमिकता में आ जाती हैं। तब क्या होता है, देश पतन की तरफ जाता है, देश में विकास को महत्व नहीं मिलता। तो ये सब देखेंगे आप, राजनीति में सत्ता प्राप्ति के लिए भावना का प्रयोग कैसे होता है, यह इस उपन्यास में दिखाया गया है। दास साहब द्वारा घटनाओं का रुख मोड़ने के लिए जैसे घरेलू उद्योग योजना का आरंभ, वो इसलिए कि जो जो घटना चल रही थी, मूल घटना चल रही थी कि किस तरह से दलित बस्तियों में आग लगा दी गई या विश्वेश्वर की हत्या कर दी गई, ताकि उन घटनाओं पर पर्दा पड़ा रहे।
वो सब जब घटनाएं विपक्षी दल द्वारा बार बार दिखाई जा रही थी, बार बार बोली जा रही थी, तो उन पर पर्दा डालने के लिए, घटनाओं का रुख दूसरी तरफ मोड़ने के लिए कि लोगों का ध्यान भटक के दूसरी तरफ चला जाए, दास साहब ने क्या किया, घरेलू उद्योग योजना आरंभ कर दी। घरेलू उद्योग योजना क्या की, आरंभ कर दी, ताकि लोगों का ध्यान यहाँ चला जाए और लोगों को लगे कि सत्ताधी जो सत्ताधारी पार्टी है वो किस तरह से लोगों का ख्याल रख रही है, किस तरह से लोगों को लाभ पहुंचा रही है। ये या दूसरा कैसे जो भावनात्मक रूप से प्रभावित करते हैं नेता। दास साहब जब गांव पहुंचे बीसू के, तो सबसे पहले क्या किया उन्होंने, उन्होंने वो कहाँ गए, वह मंच की तरफ नहीं गए जो उनके लिए मंच बनाया गया था भाषण देने के लिए, रैली के लिए। वह रैली में जाने से पहले जो बीसू के पिता थे हीरा, उसके यहाँ गए, उससे मिले और हीरा को साथ लेकर फिर मंच पर गए, अपनी गाड़ी में बैठाया उन्होंने हीरा को। तो ये क्या है, एक तरह से भावना का प्रयोग है राजनीति में, ताकि लोगों को लगे कि वो जनता के कितने बड़े हितैषी हैं, निम्न वर्ग के कितने बड़े हितैषी हैं, ये निम्न वर्ग के प्रति वह कितने संवेदनशील हैं, ये देखिए, इसलिए उन्होंने किया। या दूसरा, विपक्षी पार्टी द्वारा जिस तरह से सुकुल बाबू द्वारा लोगों की भावनाओं को उकसाया गया कि किस तरह से तुम लोगों का यहाँ पर शोषण हो रहा है और सत्ताधारी पार्टी सिर्फ उच्च वर्ग का, रईस वर्ग का, संपन्न वर्ग की समर्थक है, ऐसा जो उकसाया गया वो भी देख सकते हैं कि भावनाओं का प्रयोग किया गया है। अब अगला बिंदु देखते हैं, पत्रकारिता जगत की वास्तविकता का उजागर होना। पत्रकारिता जगत में या मीडिया में किस तरह से भ्रष्ट, लोभी, मक्कार और पक्षपाती लोग बैठे हुए हैं, कैसे पत्रकारिता इस तरह की पक्षपाती हो गई है, किस तरह से उसमें धन का प्रयोग हो गया है, किस तरह से वह अनैतिक हो गई है, अपना कार्य नहीं कर पा रही है, अपनी जिम्मेदारी का निर्वाह नहीं कर पा रही है, ये इसमें दिखाया गया है। जैसे कि दत्ता बाबू की जो मिसाल है, यानी उनका समाचार पत्र है, वह मसाल, उस मसाल की ऊष्मा गर्मी कोटा परमिट मिलते ही ठंडी हो जाती है, शांत हो जाती है। और वह जो दास साहब हैं, मुख्यमंत्री हैं, उनके जो किए गए कार्य हैं, गलत कार्य हैं, उनकी पार्टी द्वारा किए गए, उसको छापना बंद कर देते हैं और उनकी प्रशंसा में, उनकी सराहना में ही वह अपने समाचार पत्र में वर्णन लिखने लगते हैं। पांचवा पॉइंट देखिए, बुद्धिजीवी वर्ग की तटस्थता। बुद्धिजीवी वर्ग में कौन कौन आता है? बुद्धिजीवी वर्ग में आप देखेंगे, बुद्धिजीवी का अर्थ है जो बुद्धि के आधार पर जीविका कमाता है उसे बोला जाता है बुद्धिजीवी वर्ग। जैसे मध्यम वर्गीय लोग आते हैं क्योंकि वो बुद्धि के आधार पर वही लोग जीविका कमाते हैं। जैसे कि इसमें जितने भी होंगे आपके अध्यापक, जितने भी मैनेजर किस्म के लोग होंगे, आपके वकील होंगे और अन्य पढ़े लिखे लोग जो होंगे, तरह तरह के लोग, नौकरी पेशा लोग जो पढ़े लिखे हैं, वो सब लोग मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवी में आते हैं। तो मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवी का क्या मानना है, क्या सोचना है, ये देखिए। पढ़े लिखे लोगों ने देश में, समाज में हो रहे शोषण अत्याचार के प्रति कैसी बेरुखी है। जैसे कि इस उपन्यास में भी दिखाया गया है कि सुबह सुबह अखबार आता है, अखबार में कोई व्यक्ति जो पढ़ा लिखा व्यक्ति है क्या दे पढ़ता है कि अरे इस फला गांव में यहाँ पर जो दलित बस्ती है उसमें आग लगा दी गई, कुछ लोगों को जिंदा जला दिया गया है, क्यों? क्योंकि वो अपनी मजदूरी मांग रहे थे। तो बस एक सेकंड कि ये क्या पढ़ा लिखा व्यक्ति क्या करता है कि बुद्धिजीवी है, एक से ओफ हो बड़ा गड़बड़ हो गई, बड़ी दिक्कत है, क्या चल रहा है देश में, बस बोलेगा, अखबार पलटाया, अखबार रद्दी में चला गया। इससे ज़्यादा उसके मन में जरा भी संवेदनशीलता नहीं है, वो अपने दायित्व का पालन नहीं कर रहा है। जो नागरिक समाज का दायित्व होता है, नागरिक समाज मतलब सिविल सोसाइटी, इसके बारे में आप डिटेल में आप जब आप पॉलिटी पढ़ रहे हैं, राजनीतिक विज्ञान पढ़ेंगे, उसमें आता है। तो जो सिविल सोसाइटी का दायित्व है उसका पालन बुद्धिजीवी वर्ग नहीं कर रहा है। पढ़ा लिखा वर्ग, सिविल सोसाइटी जो है उसका क्या दायित्व है कि वह चुनाव के पहले पूरे समाज को जागरूक करे, बताए, क्योंकि वो ज़्यादा बुद्धि से ज़्यादा समझदार है, उसका समय भी है, पढ़ा लिखा वर्ग है, वो बताए कि क्या क्या राजनीति में कौन कौन सा दल कैसा कर रहा है। और सरकार बनने के बाद भी वो सरकार से बराबर पूछे, बताए कि आपने ये ये वादे किए थे, आप पूरा नहीं कर रहे हैं, आपको ये ये कार्य करना था, आपने ये ये नहीं किया। तो इस तरह से जो ये दायित्व है सिविल सोसाइटी का, नागरिक समाज का, वो पूरा नहीं कर रहा। जो भी पढ़े लिखे लोग हैं वह समाज, जो समाज में शोषण हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, उसके प्रति बेरुखी अपनाते हैं, उसके प्रति सक्रिय रूप से वो कोई कार्रवाई नहीं करते, कोई मांग नहीं करते सरकार से किस पर जांच होनी चाहिए, किस तरह होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, इससे उनको विशेष मतलब नहीं है। वो सिर्फ अपने में ही वो वर्ग खोया हुआ है, बुद्धिजीवी वर्ग। जैसे कि पढ़े लिखे लोगों का सब कुछ देखते हुए चुप रहना, महेश जैसे लोग हैं जो कि स्कॉलर है, रिसर्च स्कॉलर है, वो सब कुछ देख रहा है कि गांव में क्या क्या चल रहा है, फिर भी वो सक्रिय नहीं होता, चुप रहता है। ने वो ये सब देखिए। और भी जैसे देखेंगे पढ़े लिखे वर्ग में यही नहीं, और भी जैसे थानेदार से लेके जो भी पढ़े लिखे वर्ग हैं, सब अपने फायदे की सोच रहे हैं। मीडिया का हमने देखा ही, पत्रकारिता जगत में जो लोग हैं जिनको अपनी सक्रिय दायित्व निभाना था, जिम्मेदारी निभानी थी, वो सब लोगों की मसाल ठंडी हो गई है। पूरी समय संवेदन की जो ऊष्मा है, संवेदनात्मक ऊष्मा है, वह पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। सिर्फ लोग अपने अपने व्यक्तित्व लाभ की बात ही सोच रहे हैं। तो जो बुद्धिजीवी वर्ग है वो किस तरह से तटस्थ है, इस रचना में बहुत बेहतर तरीके से दिखाया गया है कि बुद्धिजीवी वर्ग अपना दायित्व नहीं निभा रहा है। छठवां बिंदु देखते हैं हम, नेताओं के अंदर विद्यमान दोगलापन, पाखंड। किस तरह से पाखंड विद्यमान है, किस तरह से दोगलापन विद्यमान है कि नेता लोग कहते कुछ और हैं और करते कुछ और हैं। इसमें जो प्रतीक के माध्यम से आप देखेंगे उसको भी, या व्यंग्य के माध्यम से देखेंगे, बड़े अच्छे से ये चीज़ दिखाई गई है कि गांधी नेहरू आपको हर जगह विद्यमान मिलेंगे, हर ऑफिस में विद्यमान मिलेंगे, वो भले ही निर्जीव तस्वीरों के रूप में हों। अर्थात उनके जो मूल्य थे गांधी और नेहरू के, वो तो मर चुके हैं, उस मूल्यों पर कोई भी व्यक्ति नहीं चल रहा है, उनके दिखाए रास्ते पर कोई नहीं चल रहा है, खाली उनकी निर्जीव फोटो लगा दी गई हैं, उनकी तस्वीरें वह लगा दी गई हैं हर जगह हमारे सरकारी ऑफिसों में या घरों में। लेकिन उन्होंने जो रास्ता दिखाया था, उन्होंने जो मूल्य दिए थे समाज को, उन मूल्यों पर कोई भी अमल नहीं कर रहा है, उनका कोई पालन नहीं कर रहा है। तो नेता कहते कुछ और हैं और करते कुछ और ही है। ये इसमें दिखाया गया है कि किस तरह से विसंगति व्याप्त है, किस तरह से विसंगति व्याप्त है उनके कथनी में और करने में, किस तरह से दोगलापन मौजूद है, किस तरह से पाखंड मौजूद है, कितनी ज़्यादा हिपोक्रेसी विद्यमान है हमारी राजनीति में, हमारे नेताओं के अंदर। उदाहरण हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि दास साहब हो, चाहे सुकुल बाबू हो या अन्य लोग हों, कैसे कैसे दोगलेपन के शिकार हैं। अगला बिंदु देखते हैं हम, नौकरशाही का भ्रष्ट, लोभी, संवेदनहीन तथा अवसरवादी रवैया। नौकरशाही कैसी हो गई है, धीरे धीरे करके भ्रष्ट हो गई है, लोभी हो गई है, संवेदनहीन हो गई है, अवसरवादी हो गई है। भ्रष्ट कैसे? कि आप देखेंगे कि अपने पद के लोभ के लिए किस तरह से जो डीआईजी सिन्हा है वो रिपोर्ट बदलने को तैयार हो जाता है, वो डीआईजी सिन्हा मुख्यमंत्री की हर बात मानने को तैयार हो जाता है अपने पद की सुरक्षा के लिए, अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए। जबकि आप देखेंगे चाहे हमारा संविधान हो, वहाँ पर भी सुरक्षा प्रदान की गई है लोक सेवकों को, वो इसलिए ताकि वो लोग बिना भय दबाव प्रलोभन के निर्द्वंद रूप से कार्य कर सकें। और एक लोक सेवक से यही उम्मीद की जाती है कि वो किसी दबाव में नहीं आए, वो झुके नहीं किसी भी भय के आगे, किसी भी इस तरह से जो राजनीतिक भय हो या अन्य तरह के भय हो उसके आगे नहीं झुके। लेकिन यहाँ पर कैसे दिखता है, भ्रष्ट रूप दिखता है। लोभ इसलिए कि पद के लोभ में वह कुछ भी करने को तैयार हैं। संवेदनहीन रूप कैसे दिखेगा, आप थानेदार को देखिए, उसके मन में ये है कि उसका काम है डंडा चलाना, वो कैसे भी करके बलि प्रयोग करके जो नागरिक हैं, गांव के लोग हैं, उनको डरा के रखना चाहता है कि उनकी जबान ना खुले, तो संवेदनहीन रूप दिखेगा। या दूसरा संवेदनहीन रूप जो उच्च अधिकारी में डीआईजी सिन्हा में है कि वह उसके बारे में सोच ही नहीं रहा कि किस तरह इतने लोग जिंदा जला दिए गए, या जो बीसू की हत्या हुई है, एक व्यक्ति की हत्या हुई है, एक मानव की हत्या हुई है, एक मूल्यों की हत्या हुई है, तो उसके बाद में वो बिल्कुल सोच नहीं रहा कि सिर्फ अपने व्यक्तिगत फायदे के रूप में सोच रहा है। तो किस तरह की, किस कदर संवेदनहीनता व्याप्त है उसके मन में, ये दिखाया गया। अवसरवादी रवैया भाई, जैसे ही प्रमोशन का मौका मिला या अन्य चीज़ों का फायदा का मौका मिलता है तो लोग कैसे तुरंत पाला बदल लेते हैं, किस तरह से कोई भी काम करने को तैयार हो जाते हैं। तो अवसरवादी रवैया है, ये दिखाया गया। एग्जाम्पल देख लीजिए, थानेदार का गांव वालों के प्रति संवेदनहीन रवैया, डीआईजी सिन्हा का पदोन्नति के लोभ में सब कुछ जानते हुए भी अनुचित ढंग से वृंदा को फंसाकर केस का रुख बदल देना, ये उसका ये जो वृंदा बोल रहा है प्रशासन के प्रति कि ये जब डी आई वो जो एसपी है सक्सेना, जब वहाँ पर जांच करने पहुँचते हैं तब बता रहा है, बोल रहा है कि कुछ नहीं करेगी यहाँ की पुलिस, सभी कुछ कभी कुछ नहीं करेगी, करना होता तो पहले ही नहीं करती। कानून और पुलिस के हाथ तो बहुत लंबे होते हैं केवल गरीबों को पकड़ने के लिए। यह इस उपन्यास में दिखाया गया है कि किस तरह से जो गांव के लोग हैं उनका क्या रुख है, क्या नजरिया है प्रशासन के प्रति, पुलिस के प्रति, ये इसमें दिखाया गया है। इसमें यह भी दिखाया गया, एक बिंदु ये भी है कि समाज में किस कदर जातिगत शोषण तथा हिंसा व्याप्त है। भारतीय समाज में जाति एक बड़ी पुरानी आप कह लीजिए कुरीति है, या इसको बोला जाता है कोढ़ बोला जाता है। भारतीय समाज के लिए एक कोढ़ है या अभिशाप है, क्योंकि इसने क्या किया है, पूरे हमारे भारतीय समाज में उसको बांट दिया है, आपस में फूट पैदा कर दी है। और इसके हिसाब से जो वर्गीकरण है, चूंकि जातिगत कैसे जन्म के आधार पर है जाति, तो इसने क्या किया है, जन्म के आधार पर भेद पैदा कर दिया है, जिससे कुछ लोगों को कुछ लोगों को हमेशा क्या मिलती है, वंचना मिलती है, जबकि उनकी इसमें कोई गलती नहीं, सिर्फ जन्म के आधार पर ही कुछ लोगों को वंचना का शिकार हो जाना पड़ता है। वंचना कई तरह की हो करती है, आर्थिक भी, सामाजिक भी, अन्य तरह से। उसको उतना सामाजिक लाभ या जो सामाजिक सम्मान मिलना चाहिए था वैसा नहीं मिल पाता कुछ लोगों को, क्योंकि वो तथाकथित निम्न जाति में पैदा हुए हैं। तो जाति भारतीय समाज का एक बहुत बुरा अभिशाप है। धीरे धीरे करके आज़ादी के बाद इसको कम करने की कोशिश की गई है और कम हुई है, पहले की तुलना में सामाजिक रूप से कम हुई है, लेकिन इसने कई जगह बड़ा विकृत रूप ले लिया है, जैसे कि राजनीति में बड़ा विकृत रूप इसका दिखता है। तो देखेंगे तो कम करने की कोशिश हुई है, खत्म तो नहीं हुई, लेकिन पहले की तुलना में धीरे धीरे कम हो रहा है। तो इसलिए उसमें भी देखेंगे कैसे जाति का शोषण और हिंसा का। ये देखिए, ये कथन है जो रावल सिंह का, इन हरिजनों के बाप दादे हमारे बाप दादों के सामने सिर झुका कर रहते थे, झुके झुके पीठ कमान की तरह टेढ़ी हो जाती थी, और ये ससुरे सीना तान कर आंख में आग काट कर बात करते हैं। ये उसका दृष्टिकोण है कि जो निम्न जाति का तथा कथित निम्न जाति का व्यक्ति है वो सर उठा के बात नहीं कर सकता, वह मजदूरी नहीं मांग सकता, दलित बस्ती में मजदूरी मांगने के कारण ही आग लगा दी गई थी, क्योंकि अभी तक बेगारी कराई जा सकती थी। लेकिन अब लोग लोगों ने अपना हक मांगना चालू कर दिया था, अपना पारिश्रमिक मांगना चालू कर दिया था। उसी के वजह, उसी के कारण, उसी के विरोध में क्या किया गया था, उनकी बस्तियों में आग लगा दी गई थी ताकि वो फिर से डर जाएं और अपना हक, अपनी मजदूरी नहीं मांगे। ये जातिगत शोषण का एक बहुत भीषणतम रूप दिखाया गया है इस उपन्यास में, जो कि कहीं ना कहीं समाज की सच्चाई भी है, उसको दिखाता है। अभी भी ये प्रासंगिकता में कई बार पूछा जाता है महाभोज की प्रासंगिकता, तो एक प्रमुख बिंदु रहेगा। आप दिखा सकते हैं कि आज भी जातिगत आधार पर कई सारे घटनाएं होती रहती हैं, जैसे ऊना कांड देखिए गुजरात का, और भी ढेर सारे एग्जाम्पल हैं। तो प्रासंगिकता में आपको ये सब लिखना पड़ेगा, अब ध्यान रखिएगा। अभी तक हमने क्या देखा, इस रचना का संवेदना पक्ष देखा, संवेदना पक्ष में क्या क्या बिंदु शामिल हैं ये देखा हमने। अब हम देखेंगे रचना का शिल्प पक्ष। शिल्प पक्ष जब हम देखते हैं तो सबसे पहले क्या देखते हैं, भाषा शैली। भाषा कैसी है, शुद्ध सरल खड़ी बोली है। इसकी भाषा खड़ी बोली हिंदी है और आसान है। कोई भी व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा भाषा के विद्वान नहीं है वो भी इसको आसानी से समझ लेगा। इसमें बड़े सरल शब्दों का प्रयोग किया गया है, आम बोलचाल के शब्दों का प्रयोग इसमें किया गया है। तो भाषा बड़ी सरल है, आसान है इसकी। संवादों में पात्रों के अनुरूप भाषा का, पात्रों के अनुकूल भाषा का प्रयोग किया गया है। भाषा पात्रानुकूल है। जैसे कि बीसू का पिता है हीरा, वह अपनी कैसी भाषा में बोलता है, वह अपनी देशज भाषा में बोलता है। जैसे कि ये हीरा क्या बोल रहा है, बहुत छटपट छटपट करत रहा है सरकार। ये देशज भाषा है उसकी, अपनी गांव की भाषा है, उसमें बोल रहा है हीरा। महेश कैसा बोलता है, महेश पढ़ा लिखा पात्र है, पीएचडी कर रहा है, रिसर्च कर रहा है, तो कैसे अंग्रेजी शब्दों का प्रयोग करता है। जैसे महेश का कथन देखिए, he is not in his proper senses, ये महेश बोला है, ये अंग्रेजी में बोल रहा है, विदेशी शब्दों का प्रयोग कर रहा है। और दास साहब, दास साहब जैसे पात्र कैसे बोलते हैं, तत्सम भाषा में बोलते हैं। दास साहब को देखिए, गुलामी आत्मा का क्षय तो करती ही है, तो दास साहब बोल रहे हैं, तत्सम भाषा का प्रयोग कर रहे हैं। तो इस तरह से पात्रों के अनुसार भाषा बदली है इस उपन्यास में, जो कि एक भाषा शैली का बहुत उत्तम गुण माना जाता है। एक सफल रचनाकार ही इसको कर सकता है, इसको उतार सकता है अपनी रचना में। संवाद कैसे हैं, अगला बिंदु देखते हैं उसकी संवाद योजना। संवाद कैसे हैं, संवाद छोटे हैं, चुस्त हैं। इसकी संवाद योजना देख रहे हैं हम। संवाद छोटे और चुस्त ही होने चाहिए किसी भी रचना में, चाहे वो नाटक हो या उपन्यास हो। जैसे सक्सेना बोल रहे हैं, बीसू तुम्हारा दोस्त था ना, बिंदा क्या बोलता है? नहीं, दुश्मन था। छोटे छोटे देखिए सब बात। सक्सेना दुश्मन, बिंदा हाँ, जो अपनी, जो आदमी बीच में ही छोड़कर चला जाए उसे दोस्त कहेंगे आप। इस तरह से छोटे छोटे संवाद हैं, चुस्त हैं। इससे क्या रहता है, रचना में तनाव बना रहता है, रचना में आकर्षण बना रहता है, जिज्ञासा बनी रहती है, कौतूहल बना रहता है। इसलिए छोटे छोटे तनाव से प्रवाह बाधित नहीं होता, रचना का प्रवाह लगातार बना रहता है। तीसरा बिंदु हम देखेंगे बिंब का प्रयोग। आमतौर पर बिंब या प्रतीक माना जाता है किसका गुण है, यह काव्य का गुण है, ऐसा आमतौर पर माना जाता है। लेकिन जो सफल रचनाकार हैं वह गद्य में भी इसका बड़ा सफल प्रयोग करते हैं, बड़े अच्छे ढंग से प्रयोग करते हैं। बिंब का प्रयोग क्या है, क्या इस्तेमाल है बिंब का? बिंब से पाठक के मन में जिस घटना का जिक्र हो रहा है उसकी छवि बन जाती है। जिस वस्तु या घटना का जिक्र रचनाकार कर रहा है उसकी एकदम सटीक छवि पाठक के मन में बन जाती है। इससे रचना का बड़ा सकारात्मक प्रभाव पाठक के मन में पड़ता है, रचना जल्दी समझ में आती है। जो अमूर्त चीज़ें भी हैं वो भी मूर्त रूप में सामने आ जाती हैं, इसलिए बिंब का इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए प्रतीक का भी इस्तेमाल किया जाता है कि अमूर्त चीज़ें मूर्त रूप में आ जाएँ, बड़े स्पष्ट ढंग से बात की जाए। दूसरा, प्रतीक का फायदा क्या होता है? प्रतीक का फायदा ये होता है घटना काल, देश काल को चीर कर आगे निकल जाती है, उससे परे भी चली जाती है। प्रतीक का ये भी प्रयोग है। तो हम बिंब पर प्रयोग देख लेते हैं। पात्रों के मनोभावों की सटीक अभिव्यक्ति के लिए यहाँ पर बिंब का प्रयोग किया गया है। एक एग्जाम्पल की देखिए, लखन के बारे में देखा गया यथा क्या है, आवेश के मारे मुंह से थूक की छोटी छोटी फुहारें छूटने लगी लखन के, और सांवला चेहरा एकदम बैगनी हो गया। तो एक तरफ से जो शारीरिक चेष्टाएं हैं लखन की, उसके चेहरे का रंग कैसा बदला, शकल कैसी हो गई उसकी, उसका वर्णन किया गया है। तो ये क्या है, बिंब योजना है, बिंब का प्रयोग है। इस तरह के खूब बिंब आपको इस उपन्यास में, इस रचना में मिलेंगे। प्रतीक का प्रयोग, प्रतीक जैसे मैंने बताया ही प्रतीक का इस्तेमाल इसलिए करते हैं कि अमूर्त चीज़ है मूर्त रूप में सामने आ जाए। दूसरी रचना इससे देश काल को पार कर जाती है, उससे परे निकल जाती है। जैसे इसमें, इस रचना में बीसू की लाश वास्तव में क्या है, लोकतंत्र की लाश है। वो बीसू की लाश बस नहीं है जो इस रचना में आई है, वो एक तरह से लोकतंत्र की लाश है जिसको कि भ्रष्ट और दोगले नेता जो दास साहब और शुक्ल जी जैसे नेता हैं, अफसर डी I जी सिन्हा जैसे अफसर, पत्रकार दत्ता साहब जैसे पत्रकार और बाहुबली गुंडे लोग, कौन, जोरावर सिंह जैसे बाहुबली गुंडे लोग नोच नोच कर खा रहे हैं। ये लाश वास्तव में बीसू की लाश नहीं है, हमारे देश के लोकतंत्र की लाश है, जिसको ऐसे नेता, अफसर, गुंडे और पत्रकार लोग ने नोच नोच के खा लिया है उसको। क्या हालत हो गई देश की, किस तरह से लोकतंत्र का पतन हो गया है, लोकतंत्र वास्तविक रूप में जैसा होना चाहिए था वैसा नहीं हुआ, इसमें क्या क्या समस्याएं हैं, इस चीज़ को लेखिका ने दिखाया है, लेखिका ये दिखाना चाहती है। इसलिए वास्तव में बीसू की लाश एक तरह से प्रतीक है, ये महाभोज नाम भी एक तरह से प्रतीक है इसी चीज़ का। अब आगे देखते देखते हैं हम लोग।
पांचवा बिंदु है नाटकीयता। इसमें देखेंगे नाटकीयता वैसे किसका गुण है? नाटकीयता नाटक का गुण है, क्योंकि जब हम तत्व पढ़ते हैं, रचना के तत्व, जब हम रचना के तत्व पढ़ते हैं तो शुरुआत के छह तत्व होते हैं रचना के उपन, तो वो उपन्यास और नाटक में कॉमन है। जैसे कि कथानक, जो हमने पढ़ा थे कथानक कथा वस्तु, दूसरा क्या है चरित्र योजना, तीसरा उद्देश्य, चौथा संवाद योजना, पांचवा भाषा शैली। इस तरह के जो तत्व पढ़ते हैं तो छठवां देश काल वातावरण। ये छह तत्व हैं जो नाटक और उपन्यास दोनों में कॉमन है, दोनों में समान है। लेकिन एक सातवां तत्व होता है जो कि उपन्यास का हिस्सा नहीं है, वो उपन्यास का तत्व नहीं है, वो सिर्फ नाटक का तत्व है। वो है अभिनयता, रंगमंचीता या नाटकीयता, वो नाटक का तत्व है। लेकिन जो सफल रचनाकार हैं, सफल लेखक हैं, वो लोग क्या करते हैं, उपन्यास जैसी विधा में भी नाटकीयता ले आते हैं। और क्यों ले आते हैं, इसका फायदा क्या होता है नाटकीयता लाने का? नाटकीयता लाने से रचना की क्या होता है, प्रभावशीलता बढ़ जाती है, उसकी ग्रहणशीलता पाठक की उस रचना के प्रति बढ़ जाती है, रचना उसकी अभिव्यंजना शैली बढ़ जाती है, ज़्यादा अच्छे से पाठक के मन में रचना पाठक के हृदय में बस जाती है, मस्तिष्क में अंकित हो जाती है, छप जाती है। इसलिए नाटकीयता का प्रयोग किया गया है। अब देख लेते हैं नाटकीयता के प्रयोग के लिए क्या क्या जरूरी है, क्या क्या होना चाहिए। नाटकीयता के लिए जो तत्व है, पहला तत्व सबसे पहला कि रचना में क्या होना चाहिए, द्वंद्व होना चाहिए, रचना में तनाव व्याप्त होना चाहिए, ये होना जरूरी है, बिना इसके नाटक नाटक नहीं है, पहला तत्व है। दूसरा, आकस्मिकता होनी चाहिए, उसमें एक कौतूहल होता रहना चाहिए, एक जिज्ञासा की भावना लगातार उसमें बनी रहे, इसलिए आकस्मिकता का होना जरूरी है। तीसरा, इसकी दृश्य योजना होनी चाहिए, कि नाटकीयता के लिए आवश्यक तत्व है, दृश्य योजना होनी जरूरी है। संवाद योजना भी ऐसी हो कि छोटे छोटे संवाद हों, उसके छोटे छोटे चुस्त संवाद हों। तो ये सब चीजें आप देखेंगे। तीसरा जो बिंब योजना, जो चेष्टाएं हैं, या इसी को चेष्टाएं या इसी को बोला जाता है कायिक अनुभव भी बोला जाता है। काया के आधार पर जो अभिनय किया जाए उसे कायिक अनुभव भी बोलते हैं। ये सब चीजें मौजूद हों। तो आप इस रचना में भी देखेंगे, हमें इसमें पूरे कथानक में तनाव व्याप्त है, क्योंकि पूरे कथानक में ही द्वंद्व पसरा हुआ है, पूरे कथानक में द्वंद्व मिलेगा। शुरू से ही एक तनाव पूरी रचना में मिलता है कि बीसू की हत्या हो गई है, पुलिया के पास लाश मिली है, तभी से पूरे गांव में सनसनी फैली हुई है। दोनों ही राजनीतिक पार्टियां हैं, दोनों ही राजनीतिक गुट हैं, वहाँ भी तनाव व्याप्त है।
नौकरशाही में भी तनाव व्याप्त है और मीडिया के यहाँ भी तनाव व्याप्त है लगातार। कैसे मीडिया रूप बदल रही है, पहले किस पक्ष में झुकी हुई थी, अब किस पक्ष में चली गई है, तो एक द्वंद्व भी मौजूद है। नैतिकता और अनैतिकता के बीच जो द्वंद्व है, किस तरह से मीडिया अपना पक्ष बदल रही है, किस तरह से कभी इसको फेवर करती है, कभी दूसरे पक्ष को, कैसे चली जाती है, वो सब देखेंगे। तो इस तरह करके क्या है, पूरी रचना में ही तनाव व्याप्त है। उपन्यास में जो दृश्य योजना है वो ऐसी है कि उसे थिएटर के अलग अलग सेट में बांटा जा सकता है। जैसे दास साहब का कमरा, जो दास साहब का ऑफिस है, शुक्ल जी का कमरा हो गया, गांव का सीन हो गया जहाँ पर रैली होने वाली है, मसाल अखबार का जो ऑफिस हो गया, और डीआईजी सिन्हा की जहाँ पार्टी हो रही है। इस तरह के कुछ कुछ सेट हैं, कुछ कुछ सीन हैं जो जैसे नाटक में होते हैं उसी तरह के यहाँ पर सीन है उपन्यास में। ये इस तरह के सीन उपन्यास में मौजूद हैं। तीसरी होती है इसे आकस्मिकता। इसमें आकस्मिकता भी आप खूब देखेंगे कैसे कैसे जो कथानक उसकी दिशा एकदम से बदल जाती है। कि पहले जब बीसू की हत्या हुई है तो सुकुल बाबू बड़े उत्तेजना में हैं, किस तरह से वो अपने पक्ष में पूरे वोट बैंक सारी चीज़ों को करना चाहते हैं। फिर एकदम से दास साहब आते हैं, वो घरेलू उद्योग योजना जिक्र करते हैं, हीरा को अपनी गाड़ी में बैठा लेते हैं जब वो रैली करते हैं उससे पहले उसको अपने साथ रैली वाले स्थल पर ले जाते हैं, तो उनकी उनका पल्ला झुक जाता है। कैसे कैसे चीज़ें होती हैं, फिर उनका व्यक्तित्व का रूपांतरण होता है, जो सक्सेना है, एसपी हैं, उससे चीज़ें परिवर्तित होती हैं। और फिर लास्ट में जो दास साहब के कहने पर डीआईजी सिन्हा जिस तरह से रिपोर्ट बदलता है, कैसे चीज़ें एकदम से बदलती हैं, वो सब आकस्मिकता को ही दिखा रहा है। फिर उसके बाद देखते हैं इसकी दृश्य योजना हमने देख ली, छोटे छोटे संवाद हैं इस रचना में। संवाद योजना अत्यंत चुस्त है। पात्रों की संख्या समुचित है, ना बहुत ज़्यादा पात्र हैं ना बहुत ज़्यादा कम है। पात्रों की संख्या से ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है किसी भी रचना में कि उनका समुचित निर्वाह हो। जो मुख्य पात्र हैं उनका महत्व ज़्यादा हो, जो गौण पात्र हैं उनका महत्व कम हो, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है। अगर ये चीज़ मौजूद है, समुचित निर्वाह मौजूद है, तो मैला आंचल जैसी रचनाएं भी जिनमें 200 से ज़्यादा पात्र हैं उनमें भी बिखराव नहीं दिखता, उनमें चरित्रगत आधार पर बिखराव नहीं मिलता, क्योंकि उनमें चरित्रों का समुचित निर्वाह किया गया है। तो पात्रों की संख्या भी कम होनी चाहिए, ज़रूरत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, समुचित होनी चाहिए, और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि उनका समुचित निर्वाह होना चाहिए। पूरी रचना में द्वंद्व उपस्थित है तो हम देख ही चुके हैं। द्वंद्व भी कई तरह के हैं, देखिए जातिगत द्वंद्व उपस्थित है ही है, जोरावर सिंह का अब्दाली के बीच में चल रहा है। पार्टी का द्वंद्व देखिए, राजनीतिक द्वंद्व किस तरह है, सुकुल बाबू की पार्टी एक तरफ है और दूसरी तरफ है दास साहब की पार्टी। मानसिक अंतर्द्वंद्व भी देखिए, सक्सेना के मन में तो बहुत ज़्यादा है, बाकी लोगों के मन में भी उपस्थित है, जैसे लोचन भैया के मन में जो मानसिक अंतर्द्वंद्व उपस्थित है, आप पास आपके मन में देख लीजिए, उस तरह का मानसिक अंतर्द्वंद्व मिलेगा। और सबसे ज़्यादा जो दिखेगा वो कहाँ है, सक्सेना जो एसपी हैं उनके मन में मानसिक अंतर्द्वंद दिखेगा। मानसिक अंतर्द्वंद ना भूलिएगा, अक्सर लोग बाकी द्वंद्व तो लिख देते हैं परीक्षा में, ये वाला पॉइंट भूल जाते हैं, तो ये वाला पॉइंट याद रखिएगा। और इस उपन्यास में विशेषकर, क्योंकि इसका महत्व बहुत ज़्यादा है, कई बार सक्सेना के चरित्र को भी पूछ लिया जाता है, सीधे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। अब देखते हैं हम आगे सूत्र भाषा का प्रयोग। सूत्र भाषा का क्या मतलब है? सूत्र भाषा का मतलब है कि जब बात कैसे सूक्तियों के रूप में कही जाए। संस्कृत में आपने सूक्तियां पढ़ी होंगी कि बहुत कॉम्पैक्ट फॉर्म में बात को स्पष्ट रूप से कह दिया जाए, बहुत कम शब्दों में कह दिया जाए, तो उसको बोला जाता है सूत्र भाषा। जैसे कि स्वार्थ को इतनी छूट देना ठीक नहीं कि वह विवेक को ही खा जाए। ये क्या है? सूत्र भाषा, सूक्तियों की तरह इस्तेमाल हुआ है। आवेश राजनीति का दुश्मन है, राजनीति में विवेक चाहिए, या कुर्सी और इंसानियत में बैर है। तो ये सब क्या है? सूक्तियां हैं। तो इस रचना में, इस उपन्यास में सूत्र भाषा का प्रयोग है और ये कैसा व्यंग्य के तौर पर है। जब भी रचनाकार अपनी बात कहना चाहता है रचना में, या समाधान प्रस्तुत करना चाहता है, समाधान प्रस्तुत करना चाहता है या अपनी बात कहना चाहता है, तो उसके पास क्या तरीका है? उसके पास पहला तरीका तो ये है कि वो उपदेश के रूप में अपनी बात कह दे, या जबरदस्ती। दूसरा ये कि जबरदस्ती पात्रों से अपनी बात करवाए या घटनाक्रम वैसे मोड़े। लेकिन वैसा इन दोनों चीज़ों में रचना कैसी हो जाएगी? बनावटी हो जाएगी, बनावटी दिखने लगी। ऐसा लगेगा कि इसमें उद्देश्य कैसा है, उद्देश्य चिपका हुआ है, उद्देश्य ऊपर से थोप दिया गया है, ऐसे लगने लगेगा रचना में। तो तीसरा तरीका क्या है? तीसरा तरीका ये है कि बात को लेखक व्यंग्य के माध्यम से कहता है। इसके जो जो रचना की प्रवाहशीलता है, रचना का प्रवाह है, जो रसास्वादन है, उसमें बाधा भी नहीं पहुंचती, कथानक में भी अवरोध उत्पन्न नहीं होता और लेखक अपनी बात भी कहता जाता है, समाधान पक्ष भी देता जाता है। उस रचना का जो समाधान है, जो समस्याओं का समाधान है रचना में, वो भी देता जाता है, उस ओर भी रचनाकार इशारा करता जाता है। जितने भी सफल रचनाकार हैं उनकी रचनाओं में देखेंगे, जैसे कि मैलाचल में भी आप देखेंगे क्या किया है रेणु ने, क्योंकि रेणु बीच में कूद नहीं सकते, रेणु कथा में हस्तक्षेप नहीं कर सकते, वो एक आंचलिक उपन्यास है। तो क्या किया वहाँ पर रेणु ने, रेणु ने व्यंग्य का प्रयोग किया, व्यंग्य के माध्यम से ही समाधान दिया। जैसे कि लोगों की क्या दृष्टि है नारी के प्रति, उस पर व्यंग्य करते हुए कहते हैं कि दोष महंत साहब का नहीं है, दोष तो लक्ष्मी का ही है। भले महंत साहब व्यभिचार कर रहे हैं, अत्याचार कर रहे हैं, लेकिन फिर भी दोष महंत साहब का नहीं है, वो व्यंग्य कस रहे हैं समाज की सोच पर कि समाज कैसी उल्टी सोच रखता है। तो उसके माध्यम से उन्होंने समाधान की ओर इशारा किया कि होना क्या चाहिए था और वास्तव में है क्या, ये व्यंग्य दिखाया है।
तो ये चीज़ें मिलेंगी। तो व्यंग का प्रयोग भी खूब दिखता है। जैसे कि यहाँ पर क्या क्या किया गया है, क्योंकि ये राजनीतिक उपन्यास है, ऐसे व्यंग और ज़्यादा होंगे, इसलिए ज़्यादा होंगे कि राजनीतिक क्षेत्र में दोगलापन ज़्यादा है, विडंबना ज़्यादा है, विसंगतियाँ ज़्यादा हैं, इसलिए व्यंगों की संख्या ज़्यादा होगी। इस उपन्यास में भी देखेंगे आप कि खूब ज़्यादा बड़ी मात्रा में व्यंग मिलते हैं। पूरी कथानक में कहीं भी अपनी तरफ से कोई हस्तक्षेप नहीं किया है और अपनी बात को व्यंग्य के माध्यम से लेखिका ने कहा है। जैसे दास साहब पर व्यंग किया तो कैसे, व्यवहार में ऐसा संतुलन संयम बड़ी साधना से ही आता है। मतलब इतना दोगला बनना है, इतना पखंडी बनना है, आसान नहीं है, बड़ी मेहनत चाहिए इसके लिए भी। तो वही लेखक ने इस तरह से उसको दिखाया है, दास साहब के लिए व्यंग किया है। या ये देखिए, गांधी नेहरू को देश एक क्षण के लिए भी नहीं भूलता, चप्पे चप्पे में आपको विराजमान मिलेंगे, चाहे निर्जीव तस्वीरों के रूप में ही। मतलब इसका कहने का अर्थ ये है कि उनके जो मूल्य थे वो तो लोगों ने मार दिए, उन मूल्यों पर, उन दिखाए रास्तों पर कोई नहीं चल रहा, खाली तस्वीरें टांग दी हैं इन नेताओं की लोगों ने, लेकिन उनके जो आचरण है उस पर कोई अमल नहीं कर रहा है। आगे हम लोग देखते हैं इसमें मुहावरे और लोकोक्तियों का उपयोग। अच्छी रचनाओं में उस भाषा को जीवंत बनाने के लिए, पाठक की रुचि को बनाए रखने के लिए और पाठक को लगे कि हमारी अपनी भाषा है, अपनी बोलचाल की भाषा है, इसके लिए मुहावरों और लोकोक्तियों का खूब प्रयोग किया जाता है, पर्याप्त मात्रा में प्रयोग किया जाता है, जो कि इस उपन्यास में भी आप पाएंगे। जैसे कि मारने वाले को सह दो और मरने वाले को हमदर्दी, दोनों ही हाथ में लड्डू। तो ये देखिए इस तरह से मुहावरे और लोकोक्तियों का खूब प्रयोग किया गया है इसमें। यहाँ पर हमने देखा कि हमने रचना का क्या पढ़ लिया, संवेदना पक्ष पढ़ लिया, रचना का शिल्प पक्ष भी पढ़ लिया। अब हम एक दो चीज़ें और देख लेते हैं जो इन्हीं बिंदुओं से वो सब चीज़ें निकल आएंगी। जैसे कि कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है कि उपन्यास के तत्वों के आधार पर, उपन्यास के तत्वों के आधार पर महाभोज की व्याख्या कीजिए। महा उपन्यास के तत्वों के आधार पर महाभोज उपन्यास की व्याख्या कीजिए। तो उपन्यास के तत्व क्या क्या हैं, पहले तो छह तत्व देखते हैं। कौन सा पहला, कथानक एवं कथावस्तु। ये आपको बिल्कुल टिप पे होना चाहिए, याद होना जरूरी है। दूसरा उद्देश्य, जो रचना का उद्देश्य होता है, उपन्यास का उद्देश्य होता है। तीसरा होता है चरित्र योजना या पात्र योजना बोलते हैं उसको। चौथा क्या है, संवाद योजना। पांचवा है भाषा शैली।
छठवां क्या है? देश काल वातावरण। ये छह तत्व माने जाते हैं उपन्यास के तत्व हैं। पश्चिमी समीक्षकों द्वारा प्रदान किए गए हैं, क्योंकि उपन्यास भी एक पश्चिमी विधा है। देश काल वातावरण, ये रचना के छह तत्व हैं, उपन्यास के छह तत्व हैं, उन्हीं के आधार पर व्याख्या करने को आ जाते हैं। इनमें से अधिकांश तत्व हमने एक तरह से संवेदना और शिल्प के अंदर पढ़ लिए हैं, फिर भी एक बार किस तरह से व्याख्या करते हैं ये मैं आपको दिखा देता हूँ। पहली चीज़ क्या बोला गया, कथानक एवं कथावस्तु, जो पहला तत्व है। तो इस जब रचना के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे, संदर्भ में देखेंगे, तो इसका कथानक कैसा, एकदम कसा हुआ है। बनावट बड़ी अच्छी बनावट है इस रचना की, कहीं से भी कोई भी घटना या कोई बिंदु खुला नहीं छूटा गया है, कोई भी तंतु इसका खुला हुआ नहीं है, सारी चीज़ें जोड़ी हुई गई हैं आपस में। तो इसका कथानक कैसा है, बहुत अच्छा है, बहुत सटीक है, बहुत चुस्त है कथानक इसका। और जितने कथानक होता क्या है, जो पात्र और घटनाएं हैं उनका ढांचा है जो उनको जोड़ता है आपस में। कथानक का मतलब वैसे ढांचे से है जो पात्र और घटनाओं को आपस में जोड़ता है, वो बताता है कि किसका किससे क्या संबंध है। इसमें देखते क्या क्या है, एक तो रचना की गति देखते हैं, जो कथानक है उसकी गति क्या है, समुचित संबंध निर्वाह हुआ कि नहीं हुआ, ये सब देखते हैं। तो आप देखेंगे कि कथानक की जो गति है, उपन्यास की गति है, वो एकदम सटीक है, प्रवाहशीलता उसकी बढ़िया है, कहीं भी रास्ते में कोई चीज़ अटकती नहीं है, कोई अवरोध नहीं आता। ना तो ये लगता है कि रचना बहुत तेज़ी से भागी जा रही है, और ना ही कभी ये महसूस होता है कि रचना की गति बहुत धीमी है, अब बोरियत महसूस होने लगी, ऐसा कहीं पर भी महसूस नहीं होता, कहीं पर भी अनुभव ऐसा नहीं होता हमको। तो इस हिसाब से देखेंगे कि कथानक इसका सटीक है। जो इसमें चरित्र और घटनाएं हैं वो देखे गए, चरित्रों को आपस में बड़े अच्छे से बताया गया, पता चल जाता है कि कौन सा चरित्र कैसा है ये, और किसका चरित्र के साथ किसका क्या संबंध है, ये सब एकदम स्पष्ट रूप से दिखता है। तो कथानक आपको सटीक मिलेगा, उचित मिलेगा। कथा वस्तु क्या होती है? कथा वस्तु का मतलब होता है कि रचना जो ली गई है उसकी मूल विषय वस्तु वो कैसी है। तो इसमें में देखेंगे कि जो विषय वस्तु है वो प्रामाणिक है। आप देखेंगे हालांकि ये कैसी है, ये काल्पनिक है। जब देखेंगे पूरी जो कथा है वो कहीं हूबहू उस नाम के लोग नहीं रहे, वैसा नहीं रहे, तो कथा तो काल्पनिक है, लेकिन उसकी प्रामाणिक कथा है। ऐसी चीज़ें हमारे समाज में, हम जिस दुनिया में रहते हैं वैसे मौजूद हैं, हमारे समाज में मौजूद हैं। इस तरह की घटना, इस तरह के कांड हुए हैं हमारे समाज में, उन्हीं का आधार लेकर ये रचना रची गई है। तो इसकी जो कथा वस्तु कैसी है, प्रामाणिक है, हालांकि खुद क्रिएट की गई है, उत्पाद्य जिसको बोलते हैं। तो हमने कथा वस्तु देखी, कथा वस्तु कैसी है, प्रामाणिक है, पूरी तरह से इसकी विश्वसनीय है।
और कथावस्तु क्या है? इसकी मूल जो वस्तु रचना वस्तु वो है कि राजनीतिक जीवन में हमारे, जो हमारे देश की राजनीति है उसमें किस तरह से भ्रष्टाचार, किस तरह से अवसरवाद, किस तरह से संकीर्णता, किस तरह से पाखंड विद्यमान हो गया है, कैसे मौजूद है, ये चीज़ इसमें दिखाई गई है। ये इसी कथावस्तु है और कथावस्तु एकदम सटीक है और इसको करने, व्यक्त करने में समर्थ है। तो दूसरी चीज़ देखें उद्देश्य रचना का, तो इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि जो भारतीय राजनीति में जो विडंबनाएं हैं, विसंगतियां हैं, कुरीतियां हैं, जो जो गड़बड़ियां हैं, उनको यथार्थवादी तरीके से, सटीकता के साथ, पूरी बेबाकी के साथ, पूरे नंगेपन के साथ उजागर किया गया, किया जाना चाहिए। और यह रचना इस कार्य में अपने उद्देश्य की पूर्ति में पूरी तरह से सफल होती है। तीसरी चीज़ देखेंगे हम, तीसरा तत्व है चरित्र योजना। चरित्र योजना का अर्थ है कि उस उपन्यास में क्या क्या देखते हैं चरित्र योजना में, पात्रों की संख्या समुचित होनी चाहिए, पहली चीज़ तो ये। पात्र वास्तविक देखें, बनाए हुए न देखें। ऐसा नहीं हुआ कि उद्देश्य रचना का जबरदस्ती थोप दिया गया है इसलिए पात्र बनावटी दिखने लगे हैं। पात्र स्वाभाविक देखें और स्वाभाविक देखने के लिए क्या चाहिए कि उनके अंदर अंतर्द्वंद्व मौजूद हो, उनके अंदर अच्छाई बुराई दोनों चीज़ मौजूद हो। ऐसा नहीं हो कि कुछ पात्र सिर्फ अच्छे हैं और कुछ पात्र सिर्फ बुरे हैं, इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए कि देवता और दानव वाली बात हो। मानव में दोनों तरह के गुण होते हैं, किसी भी मनुष्य में कुछ अच्छाइयाँ होती हैं, कुछ बुराइयाँ होती हैं, तो ये स्वभाव चीज़ें इसमें देखनी चाहिए। तो आप इस रचना में देखेंगे कि ये सब चीज़ें मौजूद हैं, पात्रों में कुछ अच्छाइयाँ हैं, कुछ बुराइयाँ हैं, तो स्वाभाविक पात्र हैं। पात्रों में अंतर्द्वंद है, सक्सेना के मन में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा अंतर्द्वंद मिलेगा, आपको दिखाई पड़ेगा, तो वो सब मौजूद है। तो पात्र कैसे लगते हैं? स्वाभाविक लगते हैं। दूसरी चीज़, पात्रों का समुचित निर्वाह भी हुआ है। जो मुख्य चरित्र हैं, मुख्य पात्र हैं, उनको महत्व ज़्यादा दिया गया है, जो गौण चरित्र हैं उनको महत्व कम दिया गया है। तो ये आप चरित्र योजना देखेंगे, इसकी एकदम सटीक है। अब देखते हैं हम संवाद योजना। संवाद योजना के लिए क्या क्या देखते हैं हम लोग कि संवाद कैसे होने चाहिए, छोटे छोटे होने चाहिए, चुस्त होने चाहिए, सटीक होने चाहिए और सरल भाषा में होने चाहिए। साथ ही साथ ये देखना पड़ता है कि कौन सा पात्र संवाद कर रहा है, कौन सा पात्र बोल रहा है। जैसे जैसे पात्र की पृष्ठभूमि बदलेगी वैसे वैसे संवाद की भाषा भी बदल जाएगी। क्योंकि आपने देखा कि हीरा की भाषा अलग है जो विशु का पिता है, महेश जो कि पढ़ा लिखा व्यक्ति है उसकी भाषा अलग है, और दास साहब की भाषा अलग है। सबकी भाषा आपको अलग अलग मिलेगी। तो इस संवाद योजना आप देख सकते हैं। भाषा शैली, भाषा शैली का मतलब है कि जब रचना लिखी गई है तो उसकी भाषा कैसी है, तत्सम प्रधान है, तद्भव प्रधान है, किस तरह की भाषा है, उसमें विदेशी तत्व जाता है, उर्दू के शब्द जाता है, तो ये सब देखा जाता है भाषा शैली में। मुहावरे लोकोक्तियों का कैसा प्रयोग किया गया है, शैली कैसी विचारात्मक है, काव्यात्मक है, कैसी शैली है, वो सब देखते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो रचना की भाषा है, उपन्यास की भाषा है, वो आम जो बोलचाल की भाषा है, साधारण हिंदी भाषा है, जैसा कि हम लोग दैनिक जीवन में इस्तेमाल करते हैं, दैनिक जीवन में प्रयोग करते हैं जिस भाषा का, वो वैसी ही भाषा है। तो अब ये भाषा, साथ ही जो चाहे मुहावरों का प्रयोग, चाहे लोकोक्तियों का प्रयोग समुचित रूप में किया गया है, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत ज़्यादा कम, एक जैसा होना चाहिए समुचित रूप में वैसा मुहावरे, लोकोक्तियों या इस तरह का चीज़ों का प्रयोग इस भाषा में किया गया है। अब देखेंगे कि इसकी भाषा सही है और आम हिंदुस्तानी भाषा है। जगह जगह पर जहाँ आवश्यकता है सूत्र भाषा का भी प्रयोग इस रचना में किया गया है। अब देखते हैं इसका जो लास्ट तत्व है वो है देश काल वातावरण। देश काल वातावरण का मतलब है कि रचना जो लिखी गई है, जो विषय वस्तु है, किस समय का आधार लेकर लिखी गई है। तो इसकी जब घटनाओं का जिक्र पढ़ते हैं, चाहे वह जो दलित बस्तियों में आग लगाने वाली बात हो, दल बदल की घटना है, तो इससे पर ये समझ में आता है कि 1970 के दशक का आधार लेकर ये रचना लिखी गई है, ये उपन्यास लिखा गया है, उसी के आसपास की घटनाएं हमें पता चलती हैं। कोई भी लेखक का बहुत सघन रूप से देश काल का चित्रण नहीं करता, कोई भी लेखक या लेखिका, क्योंकि उससे क्या होता है, उससे रचना बंध जाती है उसी देश काल में, वो फिर अपने काल का अतिक्रमण नहीं कर पाती। इसलिए अच्छा लेखक बहुत ज़्यादा सूचनाएं देश काल की नहीं देता, वो कम से कम सूचनाएं देता है, सिर्फ उतना ही देता है जितनी रचना के लिए आवश्यक है, ताकि रचना देश काल से ना बंधे। लेकिन उन घटनाओं से अंदाज लगा लिया जाता है, समीक्षक अंदाज लगा लेते हैं कि ये किस समय की घटना है, तो ये 1970 के दशक की घटना नजर आती है। तो उपन्यास के तत्वों पर व्याख्या अपनी आपने ये पढ़ी। इस आधार पर कोई भी उपन्यास आएगा उसको इन्हीं तत्वों के आधार पर व्याख्या उसकी करनी पड़ती है और करनी चाहिए। तो ये पॉइंट देखा। दूसरा एक जो सवाल अक्सर उठता है वो हम ये देख लेते हैं कि महाभोज का नामकरण, जो महाभोज नाम रखा गया है वो उचित है या इससे बेहतर भी नाम हो सकता था। तो नामकरण जब भी किसी रचना का किया जाता है तो उसकी क्या क्या कसौटियाँ, क्या क्या आधार लेते हैं। उसके लिए सबसे ज़्यादा आधार यह है कि जो रचना का उद्देश्य है या मूल उसकी विषय वस्तु है, मूल विषय वस्तु है, उसको व्यक्त करने में, अभिव्यक्त करने में सक्षम हो नाम, उसको व्यक्त करने में सक्षम हो। दूसरा चीज होती है कि वह पाठक के मन में क्या हो, जिज्ञासा उत्पन्न करे।
तीसरा होता है कि नाम कैसा हो, संक्षिप्त हो, बहुत लंबा ना हो। बहुत लंबा होता तो लोगों को बोलने में, याद रखने में मुश्किल होती है। तो नाम कैसा होना चाहिए, रचना का संक्षिप्त होना चाहिए, नाम संक्षिप्त होना चाहिए। वो ऐसा हो नाम कि जो विषय वस्तु रचना की उसको अभिव्यक्त करने में वह नाम सक्षम हो। और तीसरा कि वह पाठक के मन में जिज्ञासा उत्पन्न करे, क्योंकि बहुत बार ये होता है कि जब जिज्ञासा उत्पन्न होती है तो लोग रचना खरीदते हैं, पढ़ना आरंभ करते हैं। तो पाठक के मन में जिज्ञासा भी उत्पन्न होनी चाहिए। अब हम देखते हैं इस रचना में, इस उपन्यास में कि ये तीनों कसौटियाँ पूरी होती हैं या नहीं होती हैं। तो हम देखते हैं कि महाभोज नाम है जो, महाभोज का अर्थ क्या है? महाभोज कहते हैं उस भोज को जो मृत्यु के बाद, किसी की मृत्यु के बाद खिलाया जाता है, जिसको तेरहवीं भी बोला जाता है, तेरहवीं भी भोज भी उत्तर भारत में बहुत सारी जगह पर बोल दिया जाता है। तो ये वो भोज है जो किसी की मृत्यु के बाद खिलाया जाता है। तो अब यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पर किसकी मृत्यु हो रही है, किसकी मृत्यु के बाद कौन सा भोज हो रहा है। तो हम देखेंगे इस रचना में कि मृत्यु किसकी है। इसमें दिखाया गया है बीसू की मृत्यु है और अब बिंदा भी लगभग मरने ही वाला है, तो बीसू की मृत्यु है। लेकिन अगर देखा जाए तो वास्तव में किसकी मृत्यु है, यह लोकतंत्र की मृत्यु है। बीसू एक ऐसा व्यक्ति था जो कि दलित लोगों के हित में या वंचित लोगों के हित में खड़ा हुआ था। वो उसी में प्रयासक था कि वंचित लोगों को न्याय मिल सके। वह नैतिकता के पक्ष में झुका हुआ था। वो सच में देखा जाए तो भारत के लोकतंत्र का सच्चा नागरिक था। वो उस पक्ष में झुका हुआ था, वो उसके प्रति संवेदनशील था। तो ऐसे व्यक्ति की हत्या एक तरह से क्या है, लोकतंत्र की हत्या ही है। और इसकी हत्या कौन कर रहा है, कौन इसको नोच नोच के खा रहा है, इसकी हत्या पर कौन भोज खा रहा है, वो देखिए कौन कौन से लोग हैं। सबसे पहले तो नेता लोग हैं। सुकुल बाबू को ये खुशी है कि उन प्रदेश में सबसे बड़ी रैली उनकी रैली हुई है, उस रैली का प्रभाव होगा तो वो जीत जाएंगे वहाँ से, सरुआ से। तो सुकुल बाबू हुआ। दास साहब को ये, ये लाभ है, ये फायदा हो रहा है कि किस तरह से उन्होंने भावनात्मक राजनीति का प्रयोग करके हीरा को प्रसन्न कर लिया, गांव वालों को अपने प्रभाव में ला लिया, घरेलू उद्योग योजना के जरिए वो कैसे वोट बैंक खींच लेंगे और जीत जाएंगे चुनाव। तो वो लोग, दोनों लोग, ये देखिएगा नेता लोग भोज खा रहे हैं, अपने काम में कर रहे हैं। दूसरा आप देखिएगा हुआ आपका प्रशासन। प्रशासन में कौन है, जो डीआईजी सिन्हा, उसके यहाँ बड़ी रंगीन पार्टी चल रही है। आप देखेंगे किस तरह से वहाँ पर ढेर सारे लोग मौजूद हैं, उसके जो मेहमान हैं कैसे कैसे वो हल्की बातें कर रहे हैं वहाँ पर, कि दिखावेपन की बातें कर रहे हैं। सच में वो लोग नैतिक नहीं है, सच में वो लोग न्याय के समर्थक नहीं है, लेकिन बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। वो देखिएगा कि कैसे अपरिपक्व, कैसे सतही तौर के लोग वहाँ पर मौजूद हैं और वहाँ पर पार्टी कर रहे हैं। तो दूसरा ये हुआ।
तीसरा आप देखेंगे कि दत्ता साहब जो मीडिया है, दत्ता साहब को जैसे कोटा और परमिट मिल गया तो कैसे वह और उसके साथी पार्टी कर रहे हैं, भोज कर रहे हैं, किस तरह से वो आनंद में मगन है कि चलो हमको एक कोटा मिल गया, अब हमारा अखबार जल्दी से फैल जाएगा, बढ़ जाएगा, हमारा धंधा, हमारा बिजनेस बढ़ जाएगा। तो लोग कैसे नैतिकता को ताक में रखकर पार्टी कर रहे हैं। तो देखिए कि ये सारे लोग भोज खा रहे हैं, ये मृत्यु भोज जो है, ये सारे लोग मिलकर ये मृत्यु भोज खा रहे हैं, लोकतंत्र की मृत्यु का ये भोज खा रहे हैं, लोकतंत्र की लाश को लोग नोच नोच के खा रहे हैं। तो इसलिए इस रास्ते अगर देखेंगे कि महाभोज नाम क्या है, ये अपने जो विषय वस्तु है उसको व्यक्त करने में सक्षम है, उसकी अभिव्यंजना करने में, अभिव्यंजना करने में ये नाम एकदम सटीक है, एकदम उत्तम है, सर्वोत्तम है ये नाम। तो इस हिसाब से देखेंगे इसको, यह इस कसौटी को महाभोज पूरा करता है। दूसरा बात कि लोगों के मन में जिज्ञासा उत्पन्न करे, जैसे ही महाभोज का नाम आता है तो लोगों को मन में तुरंत जिज्ञासा होती है कि किसका महाभोज है, किसका मृत्यु भोज है ये, तो जिज्ञासा उत्पन्न करता है ये। तीसरा संक्षिप्त होना चाहिए, तो महाभोज बड़ा संक्षिप्त नाम है, छोटा सा नाम है, इसे बोलने में, याद करने में कोई मुश्किल नहीं, कोई दुरूहता नहीं, कोई कठिनाई नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, तो सारी कसौटियों को पूरा करता है। तो इस हिसाब से देखेंगे कि महाभोज का नामकरण बिल्कुल सटीक है। वह जो स्थिति प्रधान नाटक है तो उसकी अभिव्यंजना करने में वो पूरी तरह से सक्षम है। इस नामकरण, तो ये नामकरण पूरी तरह से सार्थक है, ये अपने विषय वस्तु को, रचना वस्तु को अभिव्यक्त करता है। तो ये हमने देखा है, प्रश्न भी देख लिए। कभी कभी कुछ कुछ चरित्रों पर भी प्रश्न पूछ लिया जाता है, जैसे सक्सेना के चरित्र की विशेषता बतलाइए, तो बहुत मुश्किल नहीं है, आप बता सकते हैं कि उसके मन में किस तरह से अंतर्द्वंद मौजूद है। पहले वो कैसा व्यक्ति था कि हालांकि पहले वो ईमानदार व्यक्ति था, लेकिन पहले डरता रहता था, लेकिन बाद में अंत तक रचना के आते आते तक उसने डरना छोड़ दिया। किस तरह से वह सत्य को उजागर करने के कार्य में लग गया। और यही आप जब पढ़ेंगे, यही सार है इस रचना का, जो कि इस रचना के समर्पण में, उपन्यास के समर्पण में ही मन्नू भंडारी ने दिखाया है, लिखा है कि उस खतरनाक लपक दुर्निवार लपकती अग्निलीक के अग्निलीक है, उसके प्रति मेरा समर्पण है कि उस खतरनाक दुर्निवार लपकती अग्निलीक के लिए जो बीसू और बिंदा तक ही नहीं रुकी रहती है, अर्थात वो उसके बाद सक्सेना में चली गई और धीरे धीरे करके जनता में फैलेगी। ऐसा लेखिका का विश्वास है कि वो अग्निलीक, वो मन में जो कीड़ा चला गया कि नहीं अन्याय हो रहा है, इसके प्रति हमको जागृत होना है, इसका सामना करना है, तो वो अग्निलीक है, वो बीसू और बिंदा तक नहीं रही, वो आगे भी उसकी चली गई, सक्सेना तक चली गई, और उस अग्निलीक ने सक्सेना का व्यक्तित्व में परिवर्तन कर दिया, व्यक्तित्व में बदलाव ला दिया। और वो किस तरह से जो पहले सक्सेना बार बार डर जाता था, वो व्यक्ति अब निडर होकर सच्चाई का सामना करने को तैयार खड़ा है, वो कागजात को खुद लेता है और जो बिंदा की पत्नी है उसके साथ साथ वो जा रहा है सत्य को उजागर करने के लिए। तो ये सब चीज़ें हम देखेंगे। तो उसका चरित्र कैसा है, बदलता हुआ चरित्र है सक्सेना का, कि वो अंदर से ईमानदार है, शुरू में हिम्मत नहीं जुटा पाता है, लेकिन बाद में वह उसके व्यक्तित्व में परिवर्तन आता है, उसके मन में कैसा कैसे अंतर्द्वंद मौजूद है वो सब देखेंगे। अब बहुत देर तक सच्चाई छुपा के आप नहीं रख सकते हृदय में, बहुत देर तक यदि ईमानदार व्यक्ति हैं, जहाँ मुक्तिबोध ने बोला है वो चीज़ें कि जो वास्तव में ईमानदार है, सच्चा बुद्धिजीवी है, मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवी, तो उसके मन में अंदर अंतर संघर्ष आएगा ही आएगा, वो कुछ ना कुछ विश्वचेतस बनने की कोशिश करेगा। उसी विश्वचेतस बनने की प्रक्रिया में यहाँ पर सक्सेना है। एक किसी शायर ने भी, कैफी आजमी का शेर है, बड़ा अच्छा शेर कहा है कैफी आजमी ने कि होठों को सी के देखिए पछताइएगा आप, होठों को सी कर देखिए पछताइएगा आप, फितने भी जाग उठते हैं आखिर घुटन के बाद। तो अभी हमने जो पढ़ा, जो महाभोज उपन्यास पढ़ा, उसमें क्या क्या बिंदु महत्वपूर्ण है, कहाँ कहाँ से प्रश्न उठ सकता है, संवेदना पक्ष पढ़ा, शिल्प पक्ष पढ़ा, उसकी विषय वस्तु क्या है ये देखा, नामकरण पर प्रश्न पूछा जा सकता है वो देखा, चरित्र जो चरित्र चित्रण है सक्सेना का वो देखा हमने। इस तरह से जो जो प्रश्न उठ सकते हैं वो सब चीज़ें हमने देखी। अब हम यहाँ पर इस टॉपिक को बंद करते हैं, अगले वीडियो में नया टॉपिक लेकर हम हाजिर होंगे। नमस्कार।